नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL and CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें ये Time and Work का Part - 2 वीडियो है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था Part - 1 के एंडिंग में कि यहाँ पर कुछ सवाल और बचे हुए हैं, पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस बचे हुए हैं, उसको मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। ठीक है, जब एक से ज्यादा व्यक्ति काम करते हैं तो उस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन मुझे कवर करना है Time and Work में, साथ ही साथ negative efficiency वाले क्वेश्चंस भी कवर करने हैं। जब मैं negative efficiency कहता हूं तो ये Pipe and Cistern बन जाता है, तो उसको भी मैं यहां पर, अ, कवर करूंगा, क्योंकि Time and Work Pipe and Cistern जो है वो एक जैसे ही चलते हैं, थोड़ा सा बस डिफरेंस है, उसको भी मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। तो Pipe and Cistern यानी नल एवं टंकी के ऊपर भी सवाल हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। संडे को जो प्रैक्टिस शीट मिला था, अगर आपको उससे कुछ भी डाउट है तो आप टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप में उसको पोस्ट कर सकते हैं। अगर कोई सवाल आपसे नहीं बन रहा है वहां पे आप डाल सकते हैं उसे, हम वहां पे उसको रिप्लाई कर देंगे, क्योंकि सारे फैकल्टीज उस ग्रुप में जुड़े हुए हैं। ठीक है, इसका आंसर की जो संडे को आपको आंसर क्वेश्चन पेपर प्रोवाइड हुआ है 100 क्वेश्चंस का, वो आपका उसका आंसर शीट जो है वो आपको वेडनेसडे को प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं इस, अ, वीडियो को, जिसमें कि हम आज, अ, कंटिन्यू करेंगे जहां से हमने चीजों को छोड़ा था। A B can complete a piece of work in 12 days, B C can complete a work in 16 days. A work for 5 days, B works for 7 days, C completed the remaining work in 13 days. In how many day, मतलब in how much time will A alone complete the work? तो देखिए यहां दिया हुआ ए बी के बारे में पहले इंफॉर्मेशन है, 12 दिन में कंप्लीट करता है, बी सी 16 दिन में। अब बोल रहा है ए 5 दिन काम किया, बी ने 7 दिन काम किया और शेष कार्य को सी जो है वो 13 दिन में पूरा करता है। तो आपको बताना है ए अकेले इस कार्य को कितने समय में करेगा। देखिए सवाल को जब सॉल्व करने जाओगे तो ए बी मिलकर जब कार्य कर रहे हैं तो, तो इनको, अ, 12 दिन लगते हैं। डेज के बारे में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कितने दिन में कंप्लीट कर रहे हैं। बी और सी जब मिलकर काम करते हैं तो यहां पर दिया हुआ है कि 16 दिन में, 16 डेज में ही काम हो जाता है। अब सवाल में दिया हुआ है कि ए ने कितने दिन काम किया, तो ए ने 5 डेज काम किया और बी ने कितने दिन काम किया, तो बी ने 7 डेज काम किया, और सी जो है रिमेनिंग वर्क को 13 डेज में कंप्लीट करता है। सी क्या है, ये रिमेनिंग वर्क को कंप्लीट कर रहा है। ठीक, इस चीज का आपको ध्यान देना है। देखिए ज-, जैसे ही हम यहां पर इस सवाल को सॉल्व करने जाए तो ऐसा लगता है कि सवाल इनकम्प्लीट है और ये सॉल्व नहीं होगा, लेकिन देखिए ये एक स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है जिसमें आपसे SSC में इस तरीके के पैटर्न के क्वेश्चन पहले भी आ चुके हैं और आगे भी आने के चांसेस रखते हैं। देखिए इसमें करना क्या है मैं आपको बताऊंगा। यहां पर सपोज करिए कि यहां पर ए अलग काम किया था 5 दिन, बी अलग काम किया था 7 दिन और सी अलग काम किया था बाकी रिमेनिंग। ठीक है, तो हम यहां पर क्या करेंगे, इस 7 को तोड़ देंगे 5 प्लस 2 में, 7 को तोड़ देंगे 5 प्लस 2 में, क्योंकि 7 दिन ही तो काम कर रहा है ना, तो मैं 7 को 5 प्लस 2 में काट इसको तोड़ दूंगा। तो ऐसा हम मान के चलेंगे कि ए और बी मिलकर जो है ये 5 दिन काम किए, क्योंकि हमारे पास ये दिया हुआ है कि ए बी मिलकर अगर काम करे तो 12 दिन में कंप्लीट हो जाता है, तो अगर ये लोग मिलकर 5 दिन काम करेंगे तो 5/12 काम हो जाएगा इससे। ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, यहां पर 2 दिन बै-, बैलेंस बच गया, दो दिन बैलेंस बच गया। तो हम क्या करेंगे, इस तेरह को तोड़ देंगे दो प्लस दो प्लस ग्यारह में, मतलब बी का शेष जो दो दिन था उस दो दिन के लिए मैंने यहाँ सी के कार्य को दो दिन में तोड़ दिया और दो प्लस ग्यारह में तोड़ दिया। अब देखिए यहाँ से मैं क्या करूँगा, इस बी और सी को एक बार में मैं मान लूँगा कि यहाँ से बी दो दिन काम कर रहा है, सी दो दिन, मतलब बी और सी मिलकर जो है दो दिन काम कर रहे हैं, मतलब शेष कार्य इसके बाद जो बचेगा वो ग्यारह दिन में सी कंप्लीट करेगा अकेले। ठीक, तो ये इस पैटर्न के सवाल हमने देखा था पिछले वाले वीडियो में, जिसमें कि हमने देखा था कि ए किस, किसी दिन काम कर रहा है, बी किसी दिन काम कर रहा है, शेष कार्य को। लेकिन यहाँ पर जो इंफॉर्मेशन दिया था वो ए का दिया था, बी का दिया था, लेकिन आप यहाँ देखेंगे तो ए प्लस बी और बी प्लस सी का कंबाइंड इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। हम ये मान लेंगे कि इस ए और बी ने मिलकर पाँच दिन काम किया, क्योंकि इसको हम पाँच प्लस दो में कन्वर्ट कर देंगे और दो से यहाँ पर मैंने तेरह दिन देखा तो तेरह को दो प्लस ग्यारह में कन्वर्ट कर देंगे, मतलब ये लोग मिलकर दो दिन काम कर रहे हैं। मतलब जो काम हुआ होगा वो वर्क होगा तो कितना होगा, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये सारी चीजें मैंने एक्सप्लेनेशन के तौर पे लिखा है। आपको डायरेक्टली ये समझना है कि ए और बी मिलकर पाँच दिन काम करते हैं, तो work done by A B क्या होगा, ए बी मिलकर जब पाँच दिन काम किए plus work done by B C जो होगा ये कितना हो जाएगा। अगर ये लोग पाँच दिन काम किए, एक्चुअली इनको काम करने में बारह दिन लगता है, तो पांच बटे बारह हिस्सा इतना काम हो गया होगा। साथ में बी सी मिलकर दो दिन काम कर रहे हैं, ये पूरा काम को सोलह दिन पर में करते हैं तो दो बटे सोलह इतने, इतना काम जो है वो हो गया होगा। ठीक, तो अगर इसको सॉल्व करें तो यहाँ पर एक बटा आठ आएगा, एलसीएम ले ले तो यहाँ चौबीस होगा, चौबीस हो गया तो तीन यहाँ से जाएगा ऊपर, मतलब दो यहाँ से जाएगा ऊपर तो दस मल्टीप्लाई होगा, तीन यहाँ पे जाएगा तो ये ती-, तीन है। ठीक है, मतलब तेरह बटे चौबीस हिस्सा कार्य हो गया है, तेरह बटे चौबीस हिस्सा कार्य हो गया। अगर तेरह बटे चौबीस हिस्सा कार्य हो गया है तो शेष कार्य कितना होगा, ग्यारह बटा चौबीस होगा, जिसको कि, जिसको कि सी कितने दिन में करता है तो ग्यारह दिन में करता है, क्योंकि देखिए भाई दो दिन सी का कार्य यहाँ पे हमने गिन लिया था तो टोटल तेरह दिन में ये कर रहा था, मतलब अब रिमेनिंग काम को ये ग्यारह दिनों में करेगा। और आप इस तरीके के एक्सप्रेशन को कई बार देख चुके हैं पहले भी कि अगर ग्यारह बटे चौबीस को इतने दिन में कर रहा है तो सी पूरे कार्य को कितने में करेगा, ग्यारह डिवाइडेड बाय ये वाला फ्रैक्शन डिवाइड करना पड़ता है, ग्यारह और चौबीस मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पे, मतलब ग्यारह से ग्यारह कट गया, मतलब सी जो है पूरे के पूरे कार्य को चौबीस में करेगा। ठीक, तो यहाँ से आप ये लिख सकते हैं कि सी जो है पूरे कार्य को चौबीस में कर रहा है। मतलब एक हिडन इंफॉर्मेशन हमको दिया हुआ था जो कि डायरेक्टली नहीं बट इनडायरेक्टली दिया हुआ था, तो आप इस तरीके से उसको फ्रेम कर सकते हैं कि सी इस कार्य को चौबीस दिन में। अब सवाल ये पूछ रहा है कि बताइए भाई ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में करेगा। तो मैं, मैंने आपको ये सारी चीजें पहले वाले वीडियो में बताया है कि टाइम अगर ए का निकालना है तो दो चीजें होना चाहिए, वर्क और ए की एफिशिएंसी, यानी कि कार्य कितना करना है और ए की दक्षता। ठीक, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। इन तीनों का एलसीएम लोगे तो अड़तालीस आएगा, अड़तालीस, ये हमारा कार्य हो गया।
मतलब ए बी मिलकर एक दिन में 4 यूनिट काम करेंगे, बी सी मिलकर यदि काम कर रहे हैं तो बी प्लस सी का एफिशिएंसी जो है वो अड़तालीस बटा सोलह होगा, मतलब 3 आ जाएगी। और सी की एफिशिएंसी की बात करें तो 24 दिन में ये अकेला काम कर लेता है, मतलब 2 की एफिशिएंसी हो जाएगी सी की। क्या आप यहां से ए की एफिशिएंसी निकाल सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्योंकि देखिए सी का वैल्यू 2 है, इस 2 को मैं यहां डालूंगा तो बी का वैल्यू आ जाएगा 1, ठीक, और बी का वैल्यू 1 है, इसको मैं यहां डालूंगा तो ए का वैल्यू आ जाएगा 3, ठीक, तो ए की एफिशिएंसी 3 हो गई, ठीक। अगर ए की एफिशिएंसी 3 है तो अड़तालीस बटा तीन हमारा आंसर हो जाएगा कि वर्क 48 करना है, ए की एफिशिएंसी 3 है तो अड़तालीस बटा तीन मतलब 16 दिन में ए जो है इस कार्य को अकेले कंप्लीट कर देगा, ठीक है। ए अकेले इस कार्य को कितने दिन में कर लेगा? 16 दिन, ठीक है। तो थोड़ा सा ये वाला जो सवाल है देखने में पहली बार लगता है कि डिफिकल्ट है, बट आप यहां पर इजीली शिफ्टिंग अप्रोच से इस सवाल को फटाफट कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आपको ले चलता हूं अगले सवाल में, ठीक, यहां से हम बढ़ेंगे आगे। अगला सवाल देखते हैं, दिया हुआ है यहां पर a canal of a village was cleaned by 24 villagers in 12 days. The number of days taken, days in which, uh, 36 villagers can clean the canal. किसी गांव में बोला गया 24 ग्रामवासी जब मिल जाते हैं तो 12 दिन में सफाई की जा सकती है। और बोल रहा है कि बताइए कि उस नहर को, ठीक है, नहर को अगर 36 ग्रामवासी कितने दिन में साफ करेंगे, आपको निकालना है। देखिए इस सवाल को करने के पहले अब मैं आप तो, आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट बता देता हूं इसके बारे में, फिर हम वापस आते हैं यहाँ पर इस सवाल को सॉल्व करने के लिए। देखिए पिछले वाले क्लास में हमने क्या सीखा था उसमें से कुछ बातें मैं कर लेता हूं। पिछले वाले क्लास में हमने देखा था कि वर्क बराबर होता है एफिशिएंसी इंटू टाइम, कार्य बराबर होता है दक्षता इंटू समय, ठीक। अब ये जो दक्षता है इसके दो भाग होते हैं, समय जो है इसके भी दो या तीन भाग भी हो सकता है। जैसे कि मैं बताऊंगा आपको कैसे, इन सारी चीजों के ऊपर अभी थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। जैसे कि समझिए, मैं एक एग्जाम्पल के जरिए आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूं। यहां पर आप देखिए, समझिए इसको। मान लीजिए कि एक घर है, ठीक है, इस घर का अभी अभी रिनोवेशन हुआ है, ठीक, इस घर में अभी अभी रिनोवेशन हुआ है और इस घर में रिनोवेशन होने के बाद अभी क्या करना है तो इसका पेंटिंग करना बचा हुआ है, ठीक, इसका पेंटिंग करना बचा हुआ है, इसका पेंटिंग करना बचा हुआ है। तो आपने क्या किया, एक पेंटर को बुलाया और बोला भाई कितने दिन में पेंटिंग हो जाएगा, तो वो पेंटर बोला एक पेंटर होने से यहां पर अगर पेंटर, नंबर ऑफ पेंटर की मैं बात करूं, एक पेंटर है तो जो दिन लगेंगे इसके कंप्लीट करने के लिए पेंटिंग, तो 20 दिन लगेंगे, ठीक, 20 दिन लगेंगे। यदि मैं आपसे पूछूं कि इस घर का पेंटिंग करने के लिए अगर मुझे और तेजी से करना है, तो मैंने क्या किया, मैंने दो पेंटर को यहां पर एम्प्लॉय कर दिया कि भाई मेरे को और जल्दी काम चाहिए तो मैं यहां पर दो पेंटर लगा देता हूं। अब आप बताइए कैसे यहां पर कितने दिन लगेंगे। आपका जवाब आ रहा होगा, आप लोग समझ पा रहे होंगे कि यहां पर जो है दो पेंटर जब मिल जाए तो 10 दिन में कार्य हो जाएगा। क्लियर। अगर मैं यहां पर बोलूं कि और जल्दी भाई मेरे को 5 दिन में काम चाहिए, तो यहां पर आप 4 पेंटर लगाएंगे। तो जैसे ही मैंने पेंटर दुगना किया तो दिन आधा हो गया, मैंने पेंटर को फिर से दुगना किया तो ये दिन जो है फिर से आधा हो जाएगा, तो कि 5 दिन लगेगा। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इन दोनों का जो प्रोडक्ट है, इन दोनों का प्रोडक्ट है वही आपका कार्य होता है, वही आपका वर्क होता है।
इन दोनों को गुणा करिए, यही आपका वर्क हो जाता है। इन दोनों को गुणा करिए, यही आपका वर्क हो जाता है। तो पिछले क्लास में हमने देखा था कि यहाँ से वर्क बराबर जो होता है वो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम, ठीक है, ये हम सीख चुके हैं पिछले वाले लेक्चर में, है ना। अब यहाँ से आप समझिए कि एफिशिएंसी का काम कौन कर रहा है और टाइम का काम कौन कर रहा है। एफिशिएंसी का काम कर रहा है कि कितने पेंटर्स हैं, टाइम का काम कौन कर रहा है तो कितने दिन लग रहे हैं, ठीक। तो एफिशिएंसी के कुछ और भाग होते हैं, इसके बारे में मैं अभी डिस्कशन कर लेता हूं आपसे। तो सबसे पहली बात एफिशिएंसी जो है, दक्षता, एफिशिएंसी के बारे में आप लोग लिखना चालू करेंगे कि एफिशिएंसी क्या होती है, दक्षता, ठीक है। दक्षता का दो हिस्सा होता है, एक number of people working, number of people यानी कि कितने लोग इसको कार्य को कर रहे हैं, और efficiency of each person, efficiency of each person, ठीक है। यानी कि आप यहां पे लिख सकते हैं कितने व्यक्ति, ठीक है, व्यक्तियों की संख्या जो कार्य कर रहे हैं, व्यक्तियों की संख्या, ठीक है, व्यक्तियों की संख्या, जितने व्यक्ति हैं उतना ज्यादा एफिशिएंसी होगा, और जितने यहां पर व्यक्ति हैं, हर एक व्यक्ति की, प्रत्येक व्यक्ति की जितनी दक्षता है उसको गुणा करना पड़ता है यहां पे, ठीक है। प्रत्येक व्यक्ति की, ठीक है, व्यक्ति की दक्षता, दक्षता, ठीक है, बात समझ में आ गई। मतलब समझिए ये जो एफिशिएंसी है इसको हम दो भागों में डिवाइड करेंगे, n multiplied by m, n multiplied by m मतलब कि अगर प्रत्येक व्यक्ति की एफिशिएंसी यहां पर एम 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 है और एन व्यक्तियां काम कर रहे हैं तो एन मल्टीप्लाइड बाय एम जो है ये टोटल यहां पर वर्क, अ, एफिशिएंसी देगा, ठीक। वहीं यदि मैं आपसे बात करूं समय का, टाइम का, यानी समय की बात करूं तो समय होता है भाई number of days, number of days multiplied by number of hours per day, hours per day. मतलब अगर सपोज करिए कि डी दिन काम हुआ और प्रत्येक दिन एच एच घंटा काम हो रहा है तो टोटल टाइम क्या हो जाएगा, डी इंटू एच हो जाएगा। मतलब समय क्या है तो डी इंटू एच हो जाएगा। बात समझिए यहां से। देखिए अगर हम यहां पर ये कह रहे हैं कि दो दिन काम हुआ, यहां पर अभी जो पिछले एग्जांपल में मैंने बात किया कि यहां बीस दिन काम हो रहा है, यहां दस दिन काम हो रहा है, यहां पांच दिन काम हो रहा है, तो क्या यहां पर पूरे के पूरे चौबीस घंटे काम चल रहा है? नहीं होता ऐसा। लेकिन फिर भी हम ऐसा मान के चलते हैं कि बीस दिन, दस दिन और पांच दिन, तो हमारा एजम्पशन, हिडन एजम्पशन ये होता है कि जितने घंटे यहां काम हुआ उतने घंटे यहां काम हुआ उतने घंटे यहां। तो अगर यहां पर आवर्स के ऊपर कोई इंफॉर्मेशन नहीं दिया है उस केस में आप डायरेक्टली यहां पर क्या करेंगे कि टाइम को केवल डेज ले लेंगे, जितना दिन दिया हो। आवर के बारे में ही इंफॉर्मेशन दिया है तो क्या करेंगे, एच मान लेंगे, वहां पर उतने घंटे काम हो रहा है, इस तरीके से। एम के बारे में अगर इंफॉर्मेशन नहीं दिया है तो जितने लोग हैं उतनी एफिशिएंसी, क्योंकि देखिए अलग-अलग प्रकार के सवाल बनते हैं। जब यहां पर केवल पेंटर है तो पेंटर, हर एक पेंटर की दक्षता जो है वो तो वहां पे सेम रहेगी, तो अगर एक पेंटर है तो दक्षता एक बन गई, अगर दो पेंटर है तो दक्षता दो बन गई, चार पेंटर है तो चार दक्षता बन गई। लेकिन सवाल कभी-कभी ऐसा बनता है, नंबर ऑफ मैन अलग है, नंबर ऑफ वुमेन अलग है, नंबर ऑफ चाइल्ड अलग है, इस तरीके के सवाल भी बनते हैं। उस तरीके के सवाल में आपको क्या करना है, नंबर तो ठीक है, नंबर रहेगा, लेकिन एक एक मैन का एफिशिएंसी अलग होता है एक एक वुमेन की एफिशिएंसी से, और ये अलग हो जाता है एक एक चाइल्ड की एफिशिएंसी, यानी कि दक्षता जो पुरुषों की होती है वो महिलाओं की दक्षता से अलग हो जाती है ऐसे केस में, और एक एक बच्चे की दक्षता से अलग रहती है। तो उस केस में आपका जो है ये भी, अ, काम आएगा, मतलब कि नंबर ऑफ मैन यानी कि नंबर ऑफ पीपल के साथ साथ उनकी दक्षता भी होगी। यानी कुल मिला के यदि efficiency into time, efficiency multiplied by time, अगर ये हमारा फॉर्मूला था अभी तक, तो यहां से उस फॉर्मूला को थोड़ा सा मॉडिफाई हम करेंगे कि वर्क बराबर होता है N M D H, work बराबर होता है एन एम डी एच, जिससे से एन एम जो है वो एफिशिएंसी यानी दक्षता है, टाइम जो है ये है डी एच। तो ये आपका बन गया फॉर्मूला। अब जब एक से ज्यादा व्यक्ति जब काम कर रहे हैं उस केस में, तो ये पहला फॉर्मूला बन गया, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला जो है इसको आप नोट करके रखेंगे, जिसको हम कहते हैं चेन रूल, ठीक है। चेन रूल, चेन रूल का मतलब क्या है कि अगर यहां पर दो अलग-अलग सिनेरियो दे दिया गया, पहला सिनेरियो में कुछ व्यक्ति जो है कुछ काम कर रहे हैं, दूसरे सिनेरियो में दूसरे ग्रुप ऑफ व्यक्ति कुछ काम कर रहे हैं, ऐसे केस में आपको क्या करना है कि यहां पर N one M one D one H one divided by W one जो है ये बराबर होता है एन टू डी टू, ठीक है, यानी N two M two D two H two, इसके बराबर हो जाएगा, ठीक। ये किसके बराबर होता है, तो ये बराबर हो जाता है एन टू एम टू, ठीक है, डी टू एच टू और डिवाइडेड बाय डब्ल्यू टू, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों क्या है, तो बराबर है, ठीक। इस चीज का आप नोट बना के रखिए बढ़िया से, और ये चीज जो है हम यहां से यूज करना चालू करेंगे। तो यहां से मैं थोड़ा सा इसको सेपरेट कर लेता हूं, ठीक। तो दो चीजें आपको याद रखनी है, एक तो फॉर्मूला है वर्क का एन एम डी एच, दूसरा चेन रूल के N one M one D one H one divide by W one equal to N two M two D two H two divide by W two. अब देखिए यहां से दोनों चीजों को हम यूज करेंगे, कभी इस फॉर्मूले को यूज करेंगे, कभी ये दूसरे फॉर्मूले को यूज करेंगे, डिपेंडिंग अपॉन द क्वेश्चन. किस पे डिपेंड करेगा, क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करेगा कि हमको कौन सा यहां पर यूज करना है। तो कभी-कभी हम पहला फॉर्मूला यूज करेंगे, कभी-कभी दूसरा फॉर्मूला यूज करेंगे। लेकिन मोटे तौर पे आपको समझना है कि वर्क जो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम जो अभी तक हम सीख रहे थे, इस एफिशिएंसी में भी दो पार्ट होता है, टाइम में भी दो पार्ट होते हैं, ठीक। चलिए अब यहां से मैं आपको ले चलता हूं उस क्वेश्चन में वापस जो हम डिस्कस कर रहे थे। आशा करता हूं आपने नोट्स बना लिया होगा बढ़िया से इस चीज का।
अब यहाँ से दिया हुआ है canal was clean in by 24 villagers in 12 days. तो वर्क क्या हो गया, 24 विलेजर्स काम कर रहे हैं तो 12 दिन में काम कंप्लीट हो रहा है। अब सवाल पूछ रहा है कि यदि आप 36 विलेजर्स को लगाएँ, 36 विलेजर्स को लगाएँ तो काम कितने दिन में कंप्लीट होगा। तो यहाँ पर वर्क जो होता है वो होती है एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो एफिशिएंसी उतना ही है जितने लोग हैं, मल्टीप्लाइड बाय टाइम जितना है जितने दिन लग रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, दोनों के दोनों इक्वल होंगे। आप चाहे वर्क को ऐसा लिखिए या divided by W divided by W करके आप चेन रूल से भी लिख सकते हैं, दोनों बात सेम है, ठीक। तो कुल मिला के ये आपका वर्क ही होता है। तो यहाँ पर जितना काम कर रहे हैं उतना ही काम वहाँ पे भी करना था, इसलिए आप इस डब्ल्यू को यहाँ लिखें या यहाँ पे लिखें, कोई इसमें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन जब काम अलग-अलग होता है, जैसे यहाँ पर सपोज करिए, अ, दस मीटर, दस किलोमीटर का काम है, तो यहाँ अगर 20 किलोमीटर का काम होगा तो आपको यहाँ 10, यहाँ पे 20 लिखना होगा। लेकिन यहाँ सेम काम हो रहा है तो आप नीचे डब्ल्यू लिखे ना लिखे बात देखिए। अब देखिए सॉल्व करिए इसको फटाफट, कितना आएगा, 12 से काटोगे तो ये 3 बार कटेगा, 3 से काटोगे 8 बार कटेगा, मतलब डेज कितने हो गए तो 8, 8 डेज। क्लियर है यहाँ पे समझ में आ गया? तो 8 दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही आपने लोगों को बढ़ाया तो समय कम लगेगा, जाहिर सी बात है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है कि 1200 soldiers in a fort, twelve thousand, 1200 soldiers are in a fort, had enough food for 28 days. After 4 days, some soldiers left the fort, thus the food lasted for 32 more days. How many soldiers left? देखिए एक किले में क्या है, 1200 सैनिक है जिनके पास 28 दिनों के लिए भोजन था, पर्याप्त भोजन था, लेकिन 4 दिनों के बाद क्या हुआ, कुछ सैनिक निकल गए, चले गए। इस प्रकार भोजन जो है वो बचा हुआ भोजन जो था वो 32 दिन और चला। तो आपको बताना है कितने सैनिक चले गए वहाँ से, आपको बताना है। देखिए सिंपल सा मैं आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताऊँगा, समझिए। यहाँ पर देखिए कार्य होता क्या है, जैसे पिछले सवाल में कैनाल बनाना था वो एक कार्य था, तो सपोज करिए 10 किलोमीटर का कैनाल बनाना है तो ये 10 किलोमीटर को आप एक तरीके से कार्य मान सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है तो भोजन है, तो भोजन को जब खा रहे हैं तो ये भी एक तरीके का वर्क है, मतलब जो फूड है वो एक तरीके से क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम। जब मैं एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम कह रहा हूं तो यहाँ पर एफिशिएंसी क्या है कि कितने सोल्जर्स हैं और कितने दिनों के लिए ये खाना चलने वाला है, ये आपका टाइम हो जाएगा। तो देखिए अब कुछ चीजों को आप डायरेक्टली या तो आप मेंटली कैलकुलेट करके लिख सकते हैं, दिमाग में ही कैलकुलेट करके लिख सकते हैं। मैं यहाँ एक्सप्लेनेशन के लिए एक दो लाइन यहाँ पर लिख लेता हूँ। जैसे कि देखिए शुरुआती तौर पे हमारे पास जो टोटल फूड था वो कितना था, 1200 सोल्जर्स के लिए 28 दिनों का खाना था, ठीक। लेकिन इसमें से जो फूड है वो जो कंज्यूम हो गया फूड, ठीक है, कंज्यूम कितना हो गया, 1200 लोगों का 4 दिन का खाना कंज्यूम हो गया, क्योंकि 4 दिन तक तो ये लोग थे, क्योंकि 4 दिन तक तो ये लोग थे, उसके बाद कुछ सोल्जर्स निकल के चले गए। तो फूड जो रिमेनिंग होगा आप डायरेक्टली यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं कि फूड जो रिमेनिंग होगा वो कितना रिमेनिंग फूड होगा, जो 1200 लोग हैं इनके लिए अभी 24 दिनों का खाना बचा होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए 1200 में से अड़तालीस, अट्ठाईस दिनों का खाना था, जिसमें से 4 दिनों का खाना कंज्यूम हो गया, तो दोनों को माइनस करोगे 1200 कॉमन निकलेगा, यहाँ पे 24 दिन का खाना बचेगा 1200 लोग के लिए। लेकिन सवाल में दिया है कुछ लोग यहाँ से छोड़ के चले गए, तो सपोज करिए कि यहाँ से कुछ लोग छोड़ के चले गए, तो 1200 माइनस एक्स लोग बचे, यही एक्स का मान आपको निकालना है। 1200 में से एक्स लोग निकल के चले गए, इन लोगों के लिए जो खाना बचा हुआ है वो कितने दिन चल रहा है, तो वो चल रहा है भाई 32 दिन, 32 डेज। तो टोटल जो रिमेनिंग है वो तो सेम है ना, ये अगर इतना खाना बचा था तो ये 32 दिन चल रहा है, तो लोग कितने हैं अभी 1200 माइनस एक्स है, जिसमें से एक्स लोग निकल के चले गए चौथे दिन के बाद। सवाल यही पूछ रहा है कितने लोग गए, तो देखिए सॉल्व करिए इसको। अगर मैं 24 को काटूं 8 से तो 3 बार कटेगा, ये 4 बार कटेगा, 4 जो है इसको काटेगा 300 बार, मतलब टोटल कितना हो गया 900 हो गया। 900 बराबर किसके है, तो 1200 माइनस एक्स के है, और x बराबर कितना होगा, x बराबर हो जाएगा 300, मतलब 300 लोग जो है, 300 सोल्जर जो है वो यहां से निकल के चले गए होंगे। बी जो है सवाल का सही उत्तर होगा। यहां पे समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ता हूं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पे दिया हुआ है 20 मेन, यानी कि 20 men could complete a work in 80 days, they work together for 60 days, after that due to bad weather the work is stopped for 10 days. In how many more men should be employed so as to complete the work in time. मतलब देखिए पिछले सवाल के जैसा ही। अब देखिए यहां से कुछ चीजों को आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए समझिए, यहां पर आप जितना ज्यादा यहां पर पेन कम चलाएंगे उतना ही स्पीड आपका बढ़ेगा, ठीक है। तो समझिए यहां दिया क्या हुआ, 20 आदमी जो है काम को 80 दिन में पूरा करते थे, उन्होंने 60 दिन तक काम किया, मतलब 20 आदमी जो है 80 दिनों का काम इतना कर सकते थे। मतलब 20 आदमी जो है अगर 60 दिनों के लिए काम करेंगे, मतलब ये तो आपका टोटल वर्क था, वर्क जो टोटल करना था ये लोग को, और ये है वर्क जो हो चुका है, ठीक। मतलब आप डायरेक्टली इन दोनों को आप मेंटली समझ सकते हैं, ठीक है, माइंड में कैलकुलेशन कर सकते हैं। वर्क जो रिमेनिंग होगा वो रिमेनिंग कितना होगा, तो 20 आदमी का 20 दिन का काम बचा हुआ है, 20 आदमी का 20 दिन का काम बचा हुआ है, ठीक। लेकिन दिया हुआ है मौसम खराब होने के कारण 10 दिनों के लिए काम बंद हो गया। देखिए हमारे पास तो समय कितना था, 80 दिनों का था, 60 दिन का समय चला गया। अब ये जो बचा हुआ कार्य है उसको 20 दिन में करना था, लेकिन 10 दिन काम हुआ ही नहीं, मतलब 70 दिन गुजर गए। तो अब शेष कार्य को करने के लिए हमारे पास 10 ही दिन बचे हैं, ना कि 20 दिन, क्योंकि 10 दिन आपका जा चुका है। तो कार्य को समय पर पूरा करने के लिए कितने और पुरुष इसमें नियोजित किए जाने चाहिए, तो 20 पुरुष पहले से थे, मान लेते हैं कि इसमें एक्स पुरुष और आने चाहिए, तो इसको एक लाइन में आप लिख सकते हैं कि M one D one equal to M two D two. ये एम वन डी वन वो है जो बचा हुआ है, ये एम टू डी टू वो है जो यहां पर बचे हुए टाइम में इतने लोग होने चाहिए, ठीक है। तो इसको सॉल्व करिए, बताइए कितना आएगा।
एक दस इसको दो बार काटेगा, मतलब 40 जो है 40 बराबर है 20 प्लस एक्स, मतलब x का मान क्या है, तो x का मान है भाई 20। X का मान कितना है, तो x का मान है 20, तो b जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है, सब समझ में आ गई बातें। चलिए यहां से हम बढ़ते हैं आगे अगले सवाल की ओर। If 6 men and 8 boys can do a piece of work in 10 days, 26 men and 48 boys can do the same work in 2 days, then the time taken by 15 men and 14 boys to do the same type of work will be. देखिए 6 पुरुष और 8 लड़के जो है किसी कार्य को 10 दिन में पूरा कर सकते हैं, और 26 पुरुष और आ-, अ-, 48 लड़के जो है वो इस कार्य को 2 दिन में करते हैं। तो पूछ रहा है कि पंद्रह पुरुष और, अ, 15 पुरुष और 20 लड़के समान कार्य को कितने दिनों में करेंगे, ये आपको बताना है। तो इस तरीके के सवाल में आपको अब लगाना होगा चेन रूल। चेन रूल कैसे हमने सीखा, देखिए क्योंकि यहां पर केवल डेज एन और एम है तो हम यहां पर n into M into D इसको वर्क मानेंगे, और N one M one D one equal to N two D two M two हो जाएगा। और वर्क दोनों में सेम है तो यहाँ डब्ल्यू वन वर्क है तो यहाँ पर भी जो वर्क है वो सेम है, समान कार्य यहाँ पर हो रही है। तो इस चेन रूल को हम अप्लाई करना चालू करते हैं, क्योंकि इसी चेन रूल के तहत ये सवाल जो है बहुत आसानी से सॉल्व हो जाएगा। मैं स्टेप वाइज बताता हूं आपको एक बार यहां पर कि हमको इस तरीके के सवाल में करना है तो क्या करना है। सेकेंड क्वेश्चन से आपसे खुद से बनने लगेगा, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इस सवाल को थोड़ा धीरे धीरे करके समझा देता हूं कि यहां पर क्या करना है। देखो 6 मैन और 8 बॉयज है, तो मैं लिखता हूं कि 6 मैन प्लस 8 बॉयज, इतने हमारा जो है एफिशिएंसी की हो गई। ये लोग जो है कि इसी कार्य को 10 दिन में करते हैं तो मल्टीप्लाइड बाय 10 हो जाएगा, इतना कार्य ये लोग कर पाते हैं, ठीक। इक्वल टू हम क्या करेंगे, 26 मेन, 26 मेन प्लस 48 बॉयज, ठीक। ये जब कार्य करते हैं तो इनको जो समय लगता है कार्य करने में, ये तो 2 के 2 दिन में ही पूरा का पूरा कार्य निपटा देते हैं। अब यहां से 15 पुरुष आ गए, 15 मेन प्लस 20 बॉयज, तो आपसे पूछ रहा है कि ये लोग जब मिल जाए तो यहां पर कार्य कितने दिन में पूरा होगा, ये आपको निकालना है, ठीक। जब यहां पर काम सेम है तो divided by W one divided by W one divided by W one तीनों में है, और ये सेम है तो इसको लिखो ना लिखो बात सेम है। कभी-कभी सवाल में पूछ लेता है कि यहां पे 3 गुना वर्क करना है तो यहां पर 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, लेकिन जब सेम वर्क है तो आप ये जो डिनोमिनेटर वाला पार्ट है इसको लिखो ना लिखो बात है एक, बात है एक, क्योंकि समान कार्य की बात हो रही है तो यहां पर वर्क को लिखो ना लिखो बात एक ही। जब भी इस तरीके का एक बार आपने एक्सप्रेशन बना दिया, ये फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप है कि आप इंडिविजुअल एफिशिएंसीज निकालें, क्योंकि यहां जो प्रश्न आधारित है ये पुरुष और बच्चों के ऊपर आधारित है, यानी मेन और, अ, चाइल्ड के ऊपर आधारित है। तो आपको एक एक पुरुष की एफिशिएंसी यानी एक एक पुरुष की दक्षता का कंपैरिजन चाहिए एक एक, अ, बच्चे की एफिशिएंसी से। तो एक बार पहले ये जब कैलकुलेट हो जाएगा फिर सवाल जो है बहुत आसान बन जाएगी। तो देखिए कैसे हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सेकंड स्टेप है कि आप यहां पर दक्षता निकालें। उसके लिए आपको ये पहला और दूसरे वाले को इक्वेट करना पड़ेगा। जैसे ही मैं इन दोनों को इक्वेट करूं तो यहां पर देखिए ये 10 इससे मल्टीप्लाई होगा तो 60 मैन बनेगा, दो इस छब्बीस से मल्टीप्लाई होगा तो बावन मैन बनेगा, फिफ्टी टू मैन। इस फिफ्टी टू मैन को दूसरे तरफ ले जाएंगे तो फिफ्टी टू मैन जो है माइनस हो जाएगा। अब ये अड़तालीस में दो गुना करोगे तो छियानवे बॉयज हो गए, ये आठ इंटू दस करोगे तो अस्सी बॉयज है, तो माइनस करने पर अस्सी बॉयज यहां से आ जाएगा, ठीक। यानी कि फिफ्टी टू और यहां से सिक्सटी में फिफ्टी टू माइनस करोगे तो यहां पर जो वैल्यू आएगा वो आठ मैन का आएगा, बराबर यहां से आ जाएगा सोलह बॉयज का, ठीक। तो अगर इसको काट लिया जाए तो दो बार कटेगा, मतलब आप इसको भली भांति जानते हैं, इसका मतलब होता है एम बाय टू बराबर बी बाय वन, ठीक। तो रेशियो में ये सारी चीजें हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। मतलब एम अनुपात बी क्या है, एम अनुपात बी जो है ये है दो अनुपात एक। तो सेकेंड स्टेप हमारा क्या है, मैं बहुत धीरे धीरे करके समझा रहा हूं ताकि ये वाला जो पहला सवाल है वो सॉल्व हो जाए आपसे अच्छे से। सेकेंड क्वेश्चन से मैं थोड़ा सा स्पीड बढ़ाऊंगा, सारे चीजें जो है सबको समझ में आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे है क्या, इस चीज को रीड कैसे करते हैं। देखिए शुरुआती तौर पे मैंने एक फॉर्मूला आपको बताया है, एन एन एम डी और एच डिवाइडेड बाय डब्ल्यू, ये चीज कांस्टेंट होता है। इसको रीड करिए, एम है, एम के सामने एक है, मतलब एक व्यक्ति काम कर रहा है और यहां पर एक दिन में कार्य हो रहा है, तो वो कार्य कितना कर रहा है, दो कर रहा है। एक बॉय काम कर रहा है, एक दिन में काम कर रहा है, तो यहां पर क्या हो रहा है, एक, एक ही यूनिट काम हो रहा है। देखिए N M D by H है, तो एम के आगे भी यहां पर एक है, एम के बाद भी एक है, मतलब एक व्यक्ति एक एम है, मतलब एक व्यक्ति एक दिन में जो कार्य कर रहा है वो यहां पर दो है, एक बॉय एक दिन में जो कार्य कर रहा है वो यहां पर एक है, क्योंकि नीचे हम डिनोमिनेटर में हमेशा वर्क लिखते हैं। और एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी का मतलब होता है कि भाई एक दिन में कितना कार्य हो रहा है। अगर पिछला वीडियो आपने देखा है पूरा, शुरुआती तौर पर मैंने आपको समझाया है, दक्षता का मतलब कुछ और नहीं होता है, दक्षता का मतलब होता है एक दिन में कितना कार्य हो रहा है। यानी एक पुरुष एक दिन में दो यूनिट काम करता है, एक बॉय एक दिन में एक यूनिट काम कर रहा है, तो यहां पर एम और बॉय का एफिशिएंसी क्या है, दो अनुपात एक का। तो जैसे ही आपने यहां पर दो अनुपात एक का एफिशिएंसी निकाल लिया, ठीक, तो यहां से आपका काम बड़ा आसान है। जहां जहां आपको एम दिख रहा है उसके जगह पे दो डाल दीजिए, जहां जहां बॉय दिख रहा है उसकी जगह पे आपको वन डाल देना। तो थ्री स्टेप है, थ्री स्टेप में आंसर आ जाएगा। तीसरा स्टेप क्या है कि आपको एम की जगह पे टू, बॉय की जगह पे वन डालना है। तो देखिए चाहे आप इसको इक्वेट करिए, चाहे आप इसको इक्वेट करिए, इससे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब आप यहाँ पे टू और वन डालेंगे तो ये पूरा वैल्यू सेम आता है जितना ये पूरा वैल्यू है, और यही हमारा टोटल वर्क बनता है, ठीक। तो आप डायरेक्टली किस, चाहे इसको और इसको इक्वेट कर लीजिए, चाहे इसको और इसको इक्वेट कर दीजिए, आंसर आपका सेम आएगा, ठीक। तो चलिए सॉल्व करते हैं। मैं यहां से इसको इक्वेट करता हूं, ठीक। तो दो गुने यहां पर करोगे तो कितना आ जाएगा, दो गुने यहां पर टू, मतलब कि देखिए टू को मैं यहां पर सब्स्टिट्यूट करूंगा तो ये वैल्यू जो है ये बन जाएगा आपका fifty two, fifty two plus forty eight बन जाएगा वन डालने पर, मतलब हंड्रेड तो यही बन गया, मतलब टू हंड्रेड वैल्यू आएगा इक्वल टू यहां से जो है बताइए थर्टी बनेगा प्लस ट्वेंटी बनेगा, मतलब कितना पचास बी, फिफ्टी बी। पचास से इसको काटोगे तो कितना, सॉरी डी है, फिफ्टी डी है ना, यहाँ पर डी आएगा बाहर, पचास से इसको काटोगे चार बार आएगा, मतलब नंबर ऑफ डेज कितना हो गया, फोर डेज हो गया, ठीक। तो चार जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां पर समझ में आ गया पहले पहला सवाल जो इस तरीके के पैटर्न में आया हुआ है, ठीक।
तो आपको समझना होगा, पहले आप इसमें चेन रूल लगाइए, फिर एफिशिएंसी का रेशियो निकालिए, थर्ड स्टेप में आपका आंसर निकल के आ जाएगा। देखिए दिया हुआ है 10 मेन और 20 वुमेन और 40 children can do a piece of work in 7 months, then 5 men, 5 women, 5 children together will do half of the work in how much time. तो यहां से दिया हुआ है 10 पुरुष हो चाहे 10 20 महिला हो चाहे 40 बच्चे हो, ये 7 महीने में कार्य को कंप्लीट करते हैं। मतलब 10 मेन मल्टीप्लाइड बाय 7 बराबर हो जाएगा 20 वुमेन मल्टीप्लाइड बाय 7 बराबर हो जाएगा 40 child multiplied by 7 is equal to, अब यहां से जो कार्य करना है उसके लिए 5 मेन 5 वुमेन 5 मेन प्लस 5 वुमेन प्लस 5 चिल्ड्रन, और कितने समय में कार्य करेंगे? एक्चुअली यहां पर मंथ है, ठीक है, तो डेज की जगह पे मंथ है तो कंफ्यूज नहीं होंगे, टाइम है वो एक, तो मंथ में भी हो सकता है, ठीक है। अब यहां से 5 बच्चे एक साथ काम करते हैं तो इसका हिस्से का मतलब आधा हिस्सा का काम करना है। मतलब देखिए यहां पर जो भी ये लोग कार्य कर रहे हैं, सपोज करिए 2 यूनिट 2 यूनिट 2 यूनिट कार्य हो रहा है, तो 2 का आधा 1 यूनिट होता है। तो यहां पर आप इस चीज को समझिए कि यहां पर आधा कार्य करना है, मतलब अगर यहां एक कार्य करना था तो यहां आधा कार्य करना था। मैंने क्या किया, इस 2 को यहां भेज के कर दिया कि यहां पर यदि 2 यूनिट कार्य हो रहा है तो यहां पर 1 यूनिट कार्य होगा। तो यहां पर मैंने क्योंकि उसका आधा करना है यहां पे बोल रहा है, तो मैंने पहले वाले को 2 यूनिट मान लिया तो दूसरा वाला 1 यूनिट होगा। अब यहां से आपका सॉल्व एक मतलब कि आप डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि बस आपको यहां पर एफिशिएंसी चाहिए और सेकंड स्टेप आपका एफिशिएंसी का है। तो देखिए अब एफिशिएंसी के लिए आपको ये वाले को इक्वेट करना होगा, इन तीनों को इक्वेट करना होगा, ठीक है। तो आप देखिए यहां डायरेक्टली आप कुछ चीजों को समझिए कि 7 और 2, 7 और 2, 7 और 2 कांस्टेंट है, ये हट जाएंगे, क्लियर। तो यहां पर आपको डायरेक्टली देखना है कि m बराबर टू डब्ल्यू के है और ये बराबर फोर सी के है, और अगर मैं इसको 4 से काटूं, 4 से काटूं, 4 से काटूं तो रेशियो बन जाएगा कि m बाय फोर बराबर है डब्ल्यू बाय टू बराबर है सी बाय वन, ठीक। मतलब एक मैन एक दिन में 4 यूनिट काम करता है, एक वुमेन एक दिन में 2 यूनिट काम करती है, एक चाइल्ड एक दिन में 1 यूनिट काम करता है। यहां तक समझ में आ गया। अब जैसे ही यहां पर एफिशिएंसी निकल के आ गया तो हमारा काम बहुत आसान है, क्योंकि हमको बस करना क्या है, इस एफिशिएंसी को यहां पे डाल देना है और तीनों में से जिसमें आपकी इच्छा है, चाहे इसमें, चाहे इसमें, चाहे इसमें, किसी भी एक में आप इसको डाल के आंसर निकाल सकते हैं, ठीक। तो सॉल्व करिए भाई। अगर चाइल्ड है यहां पर दिया हुआ है तो मैं यहां पे क्या करूंगा, 40 चाइल्ड मतलब 1 मल्टीप्लाइड बाय 7 डिवाइडेड बाय 2, ठीक। यहां से m plus W plus C है, तो यहां पर अगर मैं 5 को कॉमन निकाल दूं तो ब्रैकेट में m plus W plus C बचेगा। M का मतलब 4, W का मतलब 2, C का मतलब 1, 4 प्लस 2 प्लस 3 मतलब 7 आ जाएगा यहाँ पर। और यहाँ पर नंबर ऑफ मंथ था, ये एक्चुअली इसको m से आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर नंबर ऑफ मंथ है, ठीक है, वो वाला m अलग है, ये वाला m अलग है, ठीक। तो यहाँ पर x लिख लेते हैं नंबर ऑफ मंथ के लिए। 7 से 7 कट गया, 5 और 2 10 होता है तो x, अ, 0 कट जाएगा, x का मान आ जाएगा 4 मंथ, ठीक है, 4 महीने में ये लोग काम कंप्लीट।
बात समझ में आ गई इस तरीके के प्रश्न को कैसे हैंडल करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए 15 मैन, 24 वुमेन, 36 बॉयज अगर है तो किसी कार्य को ये लोग, अ, 12 दिन में करते हैं, 8 आवर्स का काम जब होता है तब। How many men must be associated with 12 women and 6 boys to do another piece of work which is two and a half to one by four times greater than this in 30 days, ठीक है, फॉर 6 आवर्स। तो देखिए यदि जो है यहाँ पर अब इस सवाल को जो है आप खुद से बना लेंगे और मेरी उम्मीद है कि आप यहाँ पर इस सवाल को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। देखिए दिया क्या है, 15 आदमी, 24 औरतें, 36 लड़के जो काम करते हैं तो 8 घंटे काम करते हैं, 12 दिन में काम पूरा कर लेते हैं। इस काम से यहाँ पर कितना गुना, तो 2 सही 1/4 गुना कार्य है, ये यहाँ पर मिसिंग है। अधिक काम प्रतिदिन अगर 6 घंटे काम होता है तो 30 दिन में, आ, 12 औरत और 6 लड़के मिलकर कितने, कितने आदमियों के साथ इस कार्य को पूरा करेंगे, ठीक है। तो सवाल थोड़ा सा सिंपल ही है, बस आप देखिए यहाँ पर 12 मैन जब काम कर रहे हैं, ठीक, और ये कितने दिन काम कर रहे हैं, तो 12 दिन और 8 घंटे, 12 दिन और 8 घंटे, ये बराबर किससे है, 24 वुमेन के, अगेन 12 दिन और 8 घंटे कार्य हो रहा है। ये बराबर किसके है, तो ये बराबर है भाई 36 बॉयज के, 36 बॉयज मल्टीप्लाइड बाय 12 घंटे और 12 दिन और 8 घंटे, ठीक है। अब यहां से समझिए कि कितने मेन को जुड़ने चाहिए, तो मैं मान लेता हूं कि एक्स नंबर ऑफ मेन जुड़े तो एक्स एम कर लेते हैं, प्लस वुमेन कितने हैं यहां पर 12 औरत हैं और 6 लड़के हैं, तो प्लस 6 बॉयज हो जाएगा, ठीक है। और ये जब काम करते हैं तो 30 दिन काम करते हैं और प्रतिदिन 6 घंटे का कार्य होता है, तो ये बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब यहां से आपको बस ये देखना है कि एक मैन, एक वुमेन और एक बॉय का क्या एफिशिएंसी। अच्छा, दूसरी बात यहां पर समझना है कि यहां पर अगर एक यूनिट काम हो रहा है तो यहां पर दो एक सही, दो सही एक बटा चार हिस्सा कार्य हो रहा है। तो अगर मैं इस फ्रैक्शन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूं तो चार प्लस चार दूनी दो और यहां पर प्लस एक मतलब नौ बटा चार कार्य हो रहा है। तो मैं क्या करूंगा, इस 4 को यहां भेज दूंगा, मतलब पहले यदि 4 यूनिट कार्य हो रहा था तो अब 9 यूनिट कार्य होगा। यहां पर भी 4 यूनिट, यहां पर भी 4 यूनिट कार्य होगा। यहां तक बात समझ में आ गई। तो देखिए अब यहां से जैसे ही आप इसको सॉल्व करेंगे, समझिए यहां से कि आपको केवल यहां पे इस एम, डब्ल्यू और बी वाले डेटा को इक्वेट करना है आपकी एफिशिएंसी निकालने के लिए। मतलब डायरेक्टली 15 एम बराबर है 24 वुमेन बराबर है किसके, तो 36 बॉयज के। अब देखिए एफिशिएंसी कैसे निकलता है, इन तीनों का एलसीएम आपको निकालना आना चाहिए। यदि 120 से बांटूं तो 120 से ये नहीं कटेगा, तो मुझे 360 से बांटना पड़ेगा, 360 से, ठीक, 360 और यहां पर भी 360, ठीक है। अच्छा 180 से मेरे ख्याल से नहीं, चलिए 180 से भी नहीं होगा, इसी से कटेगा। चलिए अब इसको बताइए कितना आ रहा है वैल्यू, मतलब यहां पर बॉय के जगह पे कितना आ जाएगा, तो बॉय के जगह पे आ जाएगा 10, ठीक। 24 से काटूंगा तो 12 से ये 2 बार कटेगा, 12 से ये, अ, 30 बार कटेगा, 2 से ये 15 बार कटेगा, ठीक। और इसको काटू 15 से तो ये 24 बार कटेगा, 24 टाइम्स। मतलब एक मैन एक दिन में 24 कार्य करता है, एक वुमेन एक दिन में 15, एक बॉय एक दिन में दस कार्य करता है। तो अब आप चाहें किसी से भी इसको इक्वेट कर सकते हैं। चलिए अगर मैं इसको इससे इक्वेट करूं, इस वाले से इक्वेट करूं, तो बॉय के जगह मुझे दस डालना है, मतलब ये हो गया थर्टी सिक्स इंटू टेन, मतलब थ्री सिक्सटी, और यहाँ बारह दिन कार्य हो रहा है, आठ घंटे प्रतिदिन और चार यूनिट कार्य हो रहा है। यहां पर नौ यूनिट कार्य हो रहा है और कार्य करने के लिए हमारे पास तीस दिन है, छह घंटे प्रतिदिन। वुमेन जो है एक दिन में बारह कार्य करती है, मतलब पंद्रह कार्य करती है, तो इस वुमेन की जगह पंद्रह डालेंगे और बॉय की जगह दस डालेंगे, तो ये ये आपका बन गया सिक्सटी प्लस ये कितना हो गया, ये बारह इंटू पांच तो होता है साठ, और वहां पे एक पंद्रह है मतलब एक सौ अस्सी आ जाएगा। दोनों को जोड़ने पर यहां पर दो सौ चालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस प्लस दो सौ चालीस, टू फोर्टी, ठीक। और ये x इंटू एम है भाई, x इंटू एम है, मतलब m की जगह चौबीस एक्स आ जाएगा, ट्वेंटी फोर एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको सॉल्व करिए, यहां से आपका आ जाएगा कि कितने मैन काम कर रहे हैं यहां पर इनके साथ। तो देखिए अगर इसको सॉल्व करते हैं तो चार जो है यहां से दो बार काटेगा इसको, ठीक, और तीस है तो एक जीरो इससे कट जाएगा, तीन से जो है ये थर्टी सिक्स कट जाएगा, कितने बार, थर्टी सिक्स कट जाएगा यहां से बारह बार, ठीक। और यहां से दो है तो दो इसको तीन बार काटेगा, ये तीन जो है इस तीन नौ को तीन बार काट देगा। अब देखिए यहां से इसको सॉल्व करोगे तो ये जो वैल्यू है बन जाएगा ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, यानी कि one forty four multiplied by three करने पर जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है फोर थर्टी टू का, ठीक। मतलब कि ये जो ट्वेंटी फोर एक्स है प्लस दो सौ चालीस है, इसका वैल्यू कितना है तो फोर हंड्रेड थर्टी टू है। अगर मैं दो सौ चालीस को दूसरे तरफ भेजूं तो ट्वेंटी फोर एक्स का मान आ जाएगा, जैसे दूसरे तरफ भेजेंगे तो दो आ रहा है और तिरालीस फोर्टी मतलब फोर्टी अगर फोर्टी थ्री बचा हुआ है तो फोर्टी थ्री यहाँ पर जो है उन्नीस का वैल्यू देगा और x का मान जो है ये आठ आ जाएगा। मतलब कि यहाँ पर x जो है वो आठ है, मतलब आठ पुरुष जो है यहाँ पर काम करेंगे तब जाके यहाँ पर तीस दिन में आठ छह घंटे प्रति घंटे में कार्य हो जाएगा, जब बारह वुमेन और छह बॉयज के साथ चौबीस मैन काम करे, ठीक, सॉरी आठ मैन काम करे। अब देखिए अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, contractor undertakes to dig a canal बारह किलोमीटर, ठीक है, जिसमें कि long in 350 days, employs 45 men. After 200 days he finds that only 4.5 kilometer of the canal has been completed. Find the number of extra men that should be employed to complete the work in time. देखिए यहां से अब जो है आपका चेन रूल के तहत ये सवाल डायरेक्टली सॉल्व हो जाएगा। हिंदी में भी पढ़िए दिया हुआ, एक ठेकेदार ने 12 किलोमीटर लंबे नहर को 350 दिन में पूरा करने का सोचा था, जिसमें से 45 आदमी लगाए थे। 200 दिन के बाद पता चला कि नहर का जो है केवल यहाँ पर साढ़े चार किलोमीटर की ही खुदाई हुई है। तो यहां से अगर साढ़े चार किलोमीटर की ही खुदाई हुई, आपको डिटरमाइन ये करना है कि कितने और मैन जोड़े जाए, ठीक है, काम को समय में पूरा करने के लिए कितने और अतिरिक्त आदमी काम पर लगाने चाहिए। तो देखिए सिंपल सी बात आप समझते हैं कि N M D divided by W जो है ये कांस्टेंट होता है, ठीक है, तो पहले हमारे पास कितने थे लोग और क्या काम करना था उसको समझिए। हमारे पास जो है साढ़े तीन सौ दिन है और 12 किलोमीटर का नहर कंप्लीट करना है। तो पहले के 200 दिन में क्या हुआ, 200 दिन में हमारे पास 45 व्यक्ति थे, तो 45 मैन है और 200 दिन गुजर गए। काम कितना हुआ, तो साढ़े चार किलोमीटर का काम हुआ। यहां तक आप लोग सहमत हैं मेरे साथ? अब बताइए कि वर्क बचा कितना। हमको तो 12 किलोमीटर का नहर खोदना था, जिसमें से साढ़े चार किलोमीटर खोदा जा चुका है, तो अब यहां पर साढ़े सात किलोमीटर बचेगा, 7.5 किलोमीटर यहां पे बचेगा। इस काम को करने के लिए हमारे पास दिन कितने बचे, क्योंकि देखिए पहले साढ़े तीन सौ दिन हमारे पास टोटल काम को करने के लिए थे, जिसमें से 200 दिन गुजर चुके हैं, तो अब शेष कार्य को करने के लिए 150 दिन बचेगा, 150 डेज। ठीक, यहां से अब देखिए कि अगर 45 मैन है, 45 मैन है, कितने और मैन जोड़े जाए, मतलब 45 प्लस एक्स, इतने मैन हमें जुड़ने चाहिए। क्लियर? यदि हम इसको सॉल्व करते हैं तो 45 से ये 10 बार कट जाएगा, ठीक, और 7.5 जो है इसको 20 बार काटेगा, तो 20 जो है इसे भी 10 बार काटेगा, मतलब 10 गुणे 10 हो गया 100, मतलब 45 प्लस एक्स का मान 100 है, 45 प्लस एक्स का मान 100 है, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, 100 माइनस 45, मतलब 55 मैन और जुड़ने चाहिए, मतलब 55 मैन और इसमें जुड़ने चाहिए, तब जाके कार्य जो है इस समय में जिस अवधि में दिया हो उस अवधि में कंप्लीट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां से हम देखेंगे कुछ Pipe and Cistern के सवाल। Pipe and Cistern जो है ये एक टॉपिक ऐसा है जिसमें कि Time and Work का एप्लीकेशन होता है। आपके एग्जाम की यदि मैं बात करूं तो अगर हम देखें कि अगर 20 शिफ्ट में एग्जाम हुआ, ठीक, तो 75% जो शिफ्ट होते हैं उसमें Time and Work के सवाल आते हैं, लेकिन 25% शिफ्ट ऐसे भी होते हैं जिसमें Pipe and Cistern के सवाल होते हैं। ठीक है, तो उसी प्रकार से मैंने इस लेक्चर्स को भी डिजाइन किया है कि हम Pipe and Cistern को भी समय दें, उतना ही समय दें जितना कि आपके एग्जाम में सवाल इसमें पूछा जाता है, और सारी चीजें मैं इसमें कवर करा दूंगा जिस लेवल का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। ठीक है, Pipe and Cistern, नल एवं टंकी। देखिए अब यहां से आपको समझना होगा इस टंकी में कुछ लिक्विड भर रहा है, जैसे कि इसमें पानी भर रहा है, ठीक। तो अभी हमने जो सवालों में क्वेश्चंस में देखा था कि वर्क बराबर होता है एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम, यही फॉर्मूला हम देखते आ रहे हैं कि कार्य बराबर क्या होता है, तो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम होता है। यहां से कार्य जो है वो ये होगा कि इस टंकी का जितना वॉल्यूम है, इस टंकी का जो आयतन है, यानी इसका आयतन जो होगा, ठीक है, आयतन यानी कि जो वॉल्यूम होगा टंकी का, ये हमारा जो है यहां से बन जाएगा कार्य। मतलब इस फॉर्मूले में बस वॉल्यूम, वर्क के जगह वॉल्यूम आ जाएगा, बाकी एफिशिएंसी इंटू टाइम सेम रहता है। ठीक, सेकेंड पॉइंट, एफिशिएंसी जो है यहां पर और यहां पर क्या है, एफिशिएंसी जो है, एफिशिएंसी का मतलब दक्षता, यानी कि एक एकल समय में यानी प्रति समय में कितना वॉल्यूम इसमें भर रहा है टैंक में, वो हमारा यहां पर एफिशिएंसी होता है। कभी-कभी यहां पर खाली भी होता है। तो यहां पर काम करने के लिए कौन होता है, पाइप होते हैं या टैप होता है, यानी कि नल होते हैं यहां पर काम करने वाले। तो जो दक्षता होती है वो इन नलों की होती है, यहां पर कोई व्यक्ति नहीं होते, तो यहां जो दक्षता होगी वो पाइप की दक्षता होगी। ठीक, अब तीसरी पॉइंट यहां से आपको समझनी है कि यहां से दो प्रकार के Pipe होते हैं। एक होता है भाई इनलेट Pipe, यानी कि जो पानी भर रहे हैं ये इनलेट Pipe होते हैं, और जो खाली कर रहे हैं ये आउटलेट Pipe होता है। आउटलेट Pipe जो है वो यहां से नीचे की ओर पानी को खाली कर रहे हैं। भाई देखिए ये भरने की कोशिश कर रहा है टंकी को, और यहां से ये लोग जो हैं ये इसको खाली करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब उल्टा काम हो रहा है। तो अभी तक जो Time and Work में हम देख रहे थे सवाल, उसमें कोई भी काम तोड़ने वाला व्यक्ति नहीं था, लेकिन यहां काम तोड़ने वाले दो नल है, मतलब ये यहां से बेचारे इसको भरने की कोशिश कर रहे हैं और यहां से जो है जो नल है वो उसको खाली कर रहा है, मतलब ये उल्टा काम कर रहा है। तो यहां से आपको समझना है कि इनकी एफिशिएंसी जो है नेगेटिव हो जाती है, इनकी एफिशिएंसी पॉजिटिव हो जाती है। यदि हम इसको भरने का काम को माने कि ये प्लस वर्क है, कभी-कभी जो है खाली वाले को भी हम काम मान लेते हैं, तो उस केस में ये प्लस हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कई बार सवाल ऐसा भी पूछा जाता है कि आधा टंकी भर गया या कुछ टंकी भर गया। अब हमने इसको भी खोल दिया और इसको भी खोल दिया, तो बताइए अब टंकी क्या है, खाली होगा कि भरेगा? ये कैसे डिटरमाइन होता है? ये दक्षता से डिटरमाइन होती है कि अगर इसकी दक्षता ज्यादा है, मतलब खाली करने वाले की दक्षता ज्यादा है, तो इसके बाद जो है टंकी भरेगा नहीं, यहां से खाली होना चालू हो जाएगा। लेकिन ऐसे सवालों में जब यहां पर टंकी पूरा का पूरा आधा कुछ भर गया या कुछ पार्ट भर गया है, अगर भरने वाले की दक्षता ज्यादा है, इसकी दक्षता कम है, तो इस केस में अब आपको इतना वॉल्यूम जो है, इतना वॉल्यूम भरना होगा, यानी कि ये आपका कार्य हो जाएगा इस केस में। लेकिन जब खाली वाले केस में जो है आपका काम हो जाएगा इसको खाली करना, ठीक है। तो ऐसे प्रश्न भी मैं इस वीडियो में आपको समझाऊंगा, सारे प्रश्न हम यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। तो अब आपको समझना यह है कि Pipe and Cistern में जो नल ऊपर यहां पर लगे रहते हैं उसकी हम दक्षता को प्लस ले लेंगे, लेकिन जो नल यहां पर नीचे की ओर लगा हुआ है सी, तो ये खाली करने वाला नल है, तो यहाँ ए भी पॉजिटिव काम कर रहे हैं, तो ये नेगेटिव काम कर रहे हैं। बस इतना ही कॉन्सेप्ट है। इसके बाद हम आपको क्वेश्चंस में ले जाएंगे, तो कुछ चीजों को आप लिखना चालू कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो जो चीजें हमने सीखा था उसी में थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, तो आप लोग हेडिंग डाल सकते हैं नल एवं टंकी, यानी pipe and cistern, pipe and cistern यानी नल और टंकी, ठीक है, नल और टंकी, ठीक है। इसको हेडिंग बना लीजिए अपने नोटबुक पर। अब देखिए यहां से आपको फॉर्मूला पहला जो मैंने बताया और जो चीज हम सीखते आ रहे हैं उसी में बस थोड़ा सा चेंज है कि वॉल्यूम बराबर होता है efficiency, efficiency multiplied by time. मतलब यहां से अब जो कार्य है वो कार्य क्या है, तो कार्य है भाई इस टंकी को भरने का कार्य, मतलब आयतन जो है, आयतन जो है ये आयतन हो जाएगी दक्षता, ठीक है, दक्षता मल्टीप्लाइड बाय समय, दक्षता मल्टीप्लाइड बाय समय। क्लियर? ये हो गया भाई पहला फॉर्मूला। तो यहाँ से जो दक्षता है, ये दक्षता किसकी है? तो नल को, मतलब कि नल की दक्षता है, ये कभी-कभी प्लस होती है, कभी-कभी माइनस होती है, डिपेंडिंग अपॉन कि नल जो है ये इस टैंक को भर रहा है कि खाली कर रहा है। और भरने वाले काम को अगर हमने प्लस लिया है तो ये भी प्लस होगा जो टंकी को भर रहा है, लेकिन खाली करने वाले को अगर हमने प्लस माना हुआ है वर्क को तो वहां पे वो प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे आगे। तो चलिए कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, यहां से अब स्टार्ट करेंगे। पहला सवाल जो है आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां दिया हुआ है two pipes can fill a tank in 15 hours and 18 hours while a third pipe can empty the full tank in 24 hours. If all the three pipes operate simultaneously in how much time the tank will be filled. तो दो जो है Pipe जो है टंकी को इतने इतने घंटे में, यानी 15 और 18 घंटे में टंकी को भर सकते हैं, जबकि एक तीसरा Pipe इसको खाली कर देता है, भरी टंकी को खाली कर देता है 24 घंटे में। यदि तीनों Pipe एक साथ खोल दिए जाते हैं तो कितने समय में टंकी भर जाएगा आपको निकालना है। तो देखिए ए है, एक बी है टंकी, मतलब Pipe की हम बात कर रहे हैं तो Pipe ए है पहले, एक ए Pipe है, दूसरा एक बी Pipe है, तीसरा सी Pipe है। सी को मैं सर्कल कर लेता हूं ताकि आपको समझ में आए कि ये खाली करने वाला Pipe है, तो ये गलती नहीं होनी चाहिए कभी भी। ठीक, तो यहां से ए का समय दिया हुआ है कि 12 घंटे में टंकी को भरता है, बी का समय दिया है कि 15 घंटे में, सॉरी 15 घंटे में ये भरता है पहला, ए 15 घंटे में इसे भरता है और 18 घंटे में ये दूसरा बी भरता है और साथ में 24 घंटे में सी इसको खाली कर देता है। एलसीएम लेंगे इसका तो बताइए कितना आएगा। अगर मैं यहां से एलसीएम लूं तो 120 से काम नहीं चलेगा, ये नहीं कट रहा है, तो 360 लेना पड़ेगा, 360। ठीक, 360 लेने से इसका एफिशिएंसी 24 हो गया, इसका 20 हो गया और ये खाली करने वाली की एफिशिएंसी 15 हो जाएगी। तो ये ए की एफिशिएंसी है, ये बी की एफिशिएंसी है और ये सी की एफिशिएंसी है, जिसको मैं सर्कल कर लेता हूं ताकि समझ में आए कि खाली करने वाला टंकी है। ठीक, if all the three pipes are open simultaneously then how much time will the टंकी be, मतलब कि टैंक will be filled. मतलब देखिए A plus B minus C इसकी कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी, क्योंकि देखिए अगर आप इस टंकी को भरने की कोशिश कर रहे हैं, ए तो ऊपर लगा हुआ है भरने वाला टंकी है, बी, बी भी ऊपर लगा हुआ है, लेकिन सी जो है इसको खाली कर रहा है। A plus B minus C करना होगा, यानी 24 प्लस बीस यानी कि 44, यानी कि और इसमें 15 माइनस करना है तो 29 इसकी कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी। टाइम निकालने का तरीका एकमात्र यही है कि आप पहले एफिशिएंसी निकाल लें, उसके बाद टाइम निकलता है। ठीक, तो टाइम बताइए क्या होगा। टाइम हमेशा होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, तो यहाँ टाइम हो जाएगा वॉल्यूम डिवाइडेड बाय इनकी एफिशिएंसी, जो कि A plus B minus C, जो कि हो जाएगा 360 डिवाइडेड बाय 29। कितना आएगा, तो ये एक बार कटेगा पूरी तरह से, ठीक है। फिर यहां से वैल्यू जो बच रहा है वो 7 का बच रहा है, 70 का, तो 70 जो है यहां से दो बार कटेगा 58 से, 58 के बाद यहाँ से जो रिमाइंडर बचेगा वो 12 का बचेगा, डिवाइडेड बाय 29, ठीक। तो 12 सही 12 बटे उनतीस, तो ये बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। यहां से बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। Two pipes A and B can fill a tank with 30 minutes and 45 minutes. Water pipe C can empty it in 36 minutes. First A and B are opened. After 12 minutes C is also opened. Total time in which the tank will be filled up. तो देखिए सबसे पहले तो ए और बी इसको भरने वाले Pipe है जो कि तीस मिनट और 45 मिनट भरते हैं। Pipe सी जो है 36 मिनट में खाली भी कर देता है, ठीक। पहले Pipe ए और बी को हम चालू करते हैं, 12 मिनट के बाद सी को खोला जाता है। तो आपको बताना है कि टैंक भरने में लगने वाला कुल समय कितना है मिनट में, ठीक। तो आइए समझते हैं। ए बी और दूसरा सी है, सी को मैं इस तरीके से लिख लेता हूं, मिनटों में दिया है तो यहां मिनट हम लिखेंगे। पहले वाले को 30 मिनट लगता है, दूसरे को 45, तीसरे वाले को 36 मिनट, लेकिन खाली वाला है ये। इसका एलसीएम हो जाएगा 180। तो ये हो गया अपना वॉल्यूम, ठीक है। तो जो चीजें हमने Time and Work में सीखा है वो चीज यहां पर बिल्कुल अप्लाई होगा, ठीक। यहां से अब ए जो है, ए की एफिशिएंसी हो जाएगी 180 बटा तीस जो कि है 6, बी की एफिशिएंसी हो जाएगी 180 बटा पैंतालीस जो कि है 4, सी की एफिशिएंसी हो जाएगी 180 बटा छत्तीस मतलब कि 5। अब समझिए यहां से कि यहां जब वॉल्यूम फिल करना है, इस टंकी का जो टोटल वॉल्यूम है वो है 180, मतलब यहां तक 180 यूनिट हमें फिल करना है। लेकिन पहले हम क्या करते हैं, ए और बी को यहां से चालू करते हैं, ए और बी को चालू करते हैं, तो वॉल्यूम जो फिल होगा पहले के 12 मिनट में वो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी की कंबाइंड एफिशिएंसी। वॉल्यूम होता है भाई एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम। तो यहां जब ए प्लस बी एक साथ काम करेंगे तो 10 यूनिट प्रति मिनट भरना चालू होगा, 12 मिनट में ये लोग 120 वॉल्यूम फिल कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद जो है टाइम कितना लगेगा ये आपसे पूछ रहा है। जैसे ही 12 मिनट गुजरा तो यहां से हमने सी को भी ओपन कर दिया, तो ए और बी तो यहां पर भर रहे थे Pipe को, लेकिन सी भी ओपन होने के बाद अब efficiency A plus B minus C की होगी, यानी छह प्लस चार, छह प्लस चार हो गया दस, माइनस पांच करोगे तो पांच यूनिट की ही एफिशिएंसी रह जाएगी। अब आपको समझना है यहां से कि वॉल्यूम जो है यहां पर 120 हमने यहां पर फिल कर दिया, वॉल्यूम जो है हमने इस Pipe, इस टंकी में 120 यूनिट का वॉल्यूम हमने फिल कर दिया, मतलब अब यहां से ये जो शेष वॉल्यूम है ये हमें फिल करना है, इतना शेष वॉल्यूम जो बचा हुआ है इसको हमें फिल करना है और इसका मान हो जाएगा 60। तो टाइम बताइए क्या होगा, वॉल्यूम यानी 60 डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, क्योंकि टाइम होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी और यहां वर्क की जगह पे क्या आ जाता है, वॉल्यूम आ जाता है। जब 180 में 120 फिल हो गया तो ऊपर 60 अभी बचा हुआ है, 60 डिवाइडेड बाय 5 करोगे तो यहां से 12 मिनट और लगेंगे, 12 मिनट और। क्लियर। सवाल ये पूछ रहा था कि यहां पर टोटल टाइम कितना लगा, तो देखिए पहले तो 12 मिनट पहले ही गुजर गए थे, 12 मिनट तो शुरुआती तौर पे गुजर गए थे, 12 मिनट और लगेगा तो 12 प्लस 12 कितना होता है, 24 मिनट। 24 मिनट में काम जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा, पूरा का पूरा टंकी यहाँ पे फिल हो जाएगी, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ से दिया pipe A can fill a tank in a 6 hours, pipe B in 8 hours. If both are open together after 2 hours pipe A is closed, how much will B take to fill the remaining tank. देखिए यहाँ पर पाइप ए जो है खाली करने वाला है, मतलब कि पाइप ए एक खाली टैंक को 6 घंटे में और पाइप बी जो है उसे 8 घंटे में भर सकता है। यदि दोनों पाइप को एक साथ खोला जाता है, 2 घंटे बाद ए को बंद कर दिया जाता है, तो शेष को बी कितने समय में पूरा करेगा, ये हमको निकालना है। इस सवाल को करने के दो तरीके, जैसे कि मैंने पिछले वाले वीडियो में भी आपको लाइन वाले डायग्राम से बताया था, इसको भी हम लाइन वाले से भी सीखेंगे और विदाउट लाइन वाला जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उससे भी समझिए कि यहाँ पर ए है और बी है। ए जो है कितने घंटे लगाता है इसे फिल करने में, 6 घंटे, और ये 8 घंटे लगाता है। वॉल्यूम इसका मतलब 24 हम ले सकते हैं और इसकी जो एफिशिएंसी हो जाएगी ए की छह, चौबीस बटा छह मतलब 4 आएगी और बी की चौबीस डिवाइडेड बाय आठ यानी कि 3 की आएगी। यहाँ से दिया हुआ है इन दोनों को, यानी कि जब वॉल्यूम 2 आवर्स की मैं बात करूँ, 2 आवर्स के वॉल्यूम की मैं बात करूँ, तो ए और बी मिलकर जो है 7 यूनिट में दो, दो घंटे के लिए जब चलेंगे तो 14 यहाँ पर वॉल्यूम फिल हो जाएगा। मतलब जो वॉल्यूम रिमेनिंग है, इस रिमेनिंग वॉल्यूम जो की बात करें तो यहाँ पर 24 टोटल भरना था, जिसमें से 14 भरा गया है, तो 24 माइनस 14 करोगे 24, ठीक है, 24 माइनस ऑफ 14 करोगे तो यहाँ पर 10 यूनिट आएगा। इतना वॉल्यूम हमें फिल करना है। तो टाइम कितना लगता है, टाइम होता है भाई वॉल्यूम डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी, और क्योंकि इसके बाद ए को बंद किया गया तो अब एफिशिएंसी हो जाएगी बी की। तो अब 10 यूनिट हमें फिल करना है, जिसमें से एफिशिएंसी 3 की है, तो यहाँ से जो टाइम लगेगा वो हो जाएगा 3 सही एक बटा तीन घंटे, 3 सही एक बटा तीन घंटे। तो यहाँ से रिमेनिंग शेष को कितने समय में भरा जाता है पूछ रहा था, तो शेष का समय हो जाएगा 3 सही एक बटा तीन घंटे। यहाँ तक बात समझ में आ गई। अब देखिए मैंने आपको यह भी बता के रखा हुआ है कि work is equal to efficiency into time बराबर volume is equal to efficiency into time, जो कि फॉर्मूला चेंज हो चुका है, और distance is equal to speed into time. ये सारे फॉर्मूलेज एक जैसे हमने देखा था। तो मैंने आपको लास्ट वाले क्लास में भी एक बार इस तरीके का क्वेश्चन समझाया था कि जब कोई छोड़ के जा रहा था लेकिन वहाँ पे लास्ट में छोड़ के जाते हैं। अब शुरुआती तौर पे जब कोई छोड़ के जाता है तब क्या करना है समझिए। हमें सपोज करिए कि ये 24 यूनिट का काम करना है जिसका वॉल्यूम है, तो इसको हम डिस्टेंस के जैसे कंपेयर करते हैं। बोला गया है कि ए और बी 2 घंटे काम करते हैं, 2 घंटे के बाद चले जाते हैं। मतलब सपोज करिए कि ए जो है शुरुआती 2 घंटे में ए और बी दोनों थे और इसके बाद जो है केवल बी था। मैं क्या करूँगा, इस ए को भी 2 घंटे से हटा दूँगा, 2 घंटे से ए को भी हटा देते। तो स्टार्टिंग मतलब कि आखिर में कोई व्यक्ति छोड़ के जाता है तो उसको हम जाने नहीं देते, लेकिन पहले ही कोई व्यक्ति छोड़ के चला जाता है तो उसको हम हटा देते हैं इसमें से। इस तरीके से आप इसको समझेंगे, ठीक है। अब दो जो है, दो यूनिट मतलब कि 2 घंटे के लिए अगर ए कार्य करे तो 1 घंटे में 4 यूनिट कार्य करता है, एक एक घंटे में 4 यूनिट कार्य करता है, तो 2 घंटे में ये 8 यूनिट कार्य किया होगा। तो मैं क्या करूँगा, इस 8 यूनिट को माइनस करके ए को पिक्चर से ही हटा देंगे हम। मतलब ये जो 24 है, 24 में मैंने 8 माइनस किया तो कितना बचा, 16 यूनिट बचा। ये है भाई 16 यूनिट कार्य।
और 16 यूनिट कार्य कौन कर रहा है, तो बी कर रहा है, मतलब बी को पूरा कार्य करने में 16/3 इतना समय लगेगा, जो कि है 5 सही 1/3। थोड़ा सा आपको यहां पर चौकन्ना रहना है कि बी को पूरा कार्य करने में इतना समय लगा, लेकिन शुरुआती 2 घंटे को माइनस करना होगा क्योंकि आपसे यहां से शेष कार्य को करने में कितना समय लगा पूछ रहा है, तो 5 सही 1/3 में 2 माइनस कर दीजिए, तो यहां से जो वैल्यू आएगा वो होएगा तीन एक, तीन सही एक बटा तीन, ये आपका हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये लाइन डायग्राम से भी आप इसको सीख के रखिए, बढ़िया मेथड है, ठीक। और जो पहला वाला तरीका मैंने बताया उससे भी आप इसको समझ सकते हैं, ठीक। एक और तीसरा तरीका भी है जिसमें कि आप उस फ्रैक्शन वाले वैल्यू से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, जो मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया है, उसको भी आप समझ के रख लीजिए कि यहां से सपोज करिए 6 कार्य करना था ना, तो ए ने कितना वॉल्यूम फिल किया होगा, ए ने 1/3 वॉल्यूम फिल किया होगा, ठीक। क्योंकि देखिए भाई 2 घंटे के लिए ए काम कर रहा है, कौन काम कर रहा है 2 घंटे के लिए, ठीक। ए जो है 2 घंटे के लिए काम कर रहा है और यहां पर 6 घंटे के लिए काम करता है तो पूरा वॉल्यूम फिल हो जाता है, मतलब 1/3 वॉल्यूम ए ने फिल किया, मतलब रिमेनिंग वॉल्यूम 2/3 वॉल्यूम जो है वो बी फिल करेगा, और बी को कितना टाइम लगता है तो 8 घंटे टाइम लगता है, तो यहां से मैं 8 मल्टीप्लाई कर लूंगा, मतलब कि 16/3 इतने टाइम लगेगा बी को। तो सबसे बेस्ट तरीका ये वाला तरीका भी मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया हुआ है, ये सबसे तेज है क्योंकि डायरेक्टली आपको समझ में आ गया कि बी ने यहां 16/3 घंटे काम किया, क्योंकि 2/3 काम इसे करना है, 1/3 काम तो इसने वॉल्यूम फिल कर दिया था, 2/3 काम बी को करना है, मतलब 16/3, क्योंकि अगर 8 घंटे में पूरा काम कर रहा है तो 2/3 करने में 16/3 लगेगा। लेकिन 2 घंटे तो ये पहले ए के साथ ही काम किया था, तो इसमें से 2 माइनस कर दीजिए तो यहां पर 3 सही 1/3 घंटे आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं आपको सारे अप्रोच यहां पे बता रहा हूं क्योंकि अगर आप बेसिक भूल जाते हैं, यानी कि अगर आप शॉर्ट ट्रिक भूल जाते हैं तो आपके पास बेसिक तरीका भी होना चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। Tank can be filled by a pipe in 15 hours, another pipe B will, uh, which is, uh, drain all the water from the tank in 45 hours. If, uh, they are alternatively works and starts from A, if they work alternatively in hours and starts from A, then how much time is taken to fill the tank by them, ठीक है। तो यहाँ एक टैंक है, ए द्वारा जो है 15 घंटे में भरा जा सकता है, दूसरा पाइप बी जो है उसे 45 घंटे में पूरा खाली कर सकता है। यदि वे बारी-बारी से काम करते हैं, ए शुरू करता है तो कितने समय में टंकी भरेगा ये आपको बताना है। देखिए यहाँ थोड़ा सा हमें चौकन्ना रहना है क्योंकि एक जो है वो टैंक को भर रहा है, दूसरा टैंक को खाली कर रहा है, तो ए है बी है। ऑल्टरनेट आवर्स वाला क्वेश्चन हमने कवर किया था, ये अगर 15 घंटे के लिए है, ये 45 घंटे के लिए है, ठीक। इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा 45, मतलब ये हमारा वॉल्यूम बन गया, मतलब ए की एफिशिएंसी 45/15 है जो कि 3 की है, बी की एफिशिएंसी 45/45 है जो कि 1 की है, तो ये ए की एफिशिएंसी और ये बी की एफिशिएंसी, ठीक।
अब टंकी को जब भरना चालू करते हैं तो पहले घंटे में ए भरता है, दूसरे घंटे में बी खाली करता है, फिर ए भरता है, फिर बी खाली करता है। मतलब सपोज करिए कि ये तीन जो है, तीन यूनिट हमने भरा, अगले में एक माइनस हुआ, मतलब दो यूनिट फिल होता है दो घंटे में। तो पहले घंटे में ए इसे भरने आता है, दूसरे घंटे में बी इसे खाली करने आता है। मतलब दो घंटे की मैं बात करूं तो दो घंटा एक साइकिल बन जाएगा और एक साइकिल में दो यूनिट वॉल्यूम यहां पे फिल हो जाएगा। अब यहां से हमें चौकन्ना रहना है, क्योंकि समझिए यहां से जब भी इस तरीके का प्रश्न बनता है Time and Work में, और इस तरीके का प्रश्न हमने टाइम स्पीड डिस्टेंस पे भी किया था, जब एक मकड़ी ऊपर चढ़ रही थी खंबे में, वहां पे भी आपको चौकन्ना रहना था, क्योंकि वहां भी लगभग ऐसा ही सवाल था। यहां देखिए ये जो तीन यूनिट है, ये तीन यूनिट जो है, मतलब सपोज करिए कि यहां जैसे ही जिस भी समय 42 वॉल्यूम फिल हो जाएगा, इसके अगले बार में ए जो है यहां पर प्लस थ्री करेगा और यहां पे वॉल्यूम पूरा का पूरा फिल हो जाएगा, क्योंकि यहां पे हमें 45 वॉल्यूम को फिल करना था। मतलब आपको वहां तक के काउंट करना है जब तक यहां पे 42 वॉल्यूम फिल हो जाए। तो देखिए इसको 42 बनाने के लिए, इसको दो घंटे में दो यूनिट फिल हो रहा है तो 42 घंटे में 42 वॉल्यूम फिल होगा, यहां तक ठीक है। लेकिन इसके बाद वाले घंटे में जो फोर्टी थर्ड आवर होगा, इस ऑड आवर में हमेशा ए आता है, तो ए यहाँ पे प्लस थ्री काम कर जाएगा, मतलब 45 का 45 पूरा का पूरा वॉल्यूम फिल हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे 43 आवर्स जो है इसका सही उत्तर है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें चौकन्ना रहना पड़ता है, ठीक है। आपको ये कट ऑफ टाइम जो है इसको डिसाइड करना आना चाहिए। कैसे मैं डिसाइड कर रहा हूँ बता देता हूँ मैं आपको फिर से एक बार। 45 जो है पूरा वॉल्यूम था, तो ऑड आवर्स में ए यहाँ पर तीन फिल कर रहा है, तो मैंने क्या किया, इसमें से तीन माइनस किया, तो 42 तक जो कहानी है वो सब ठीक है, क्योंकि इसके पिछले वाले घंटे में 43 तक आया होगा और 43 से एक माइनस हुआ होगा, तो यहाँ पर जो वैल्यू है वो 42 बन गया होगा, ठीक। लेकिन इसके बाद वाले स्टेप में डायरेक्टली तीन यूनिट का यहाँ पर वॉल्यूम फिल होना है और तीन यूनिट का वॉल्यूम फिल होने पर जो है पूरा का पूरा टैंक फिल हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है two pipes A and B can fill a tank in 24 minutes and 32 minutes respectively. If both the pipes are opened at the same time, after how much time B should be closed so that the tank is filled in 18 minutes? देखिए यहाँ दिया हुआ है Pipe ए और Pipe बी क्रमशः किसी टैंक को जो है 24 मिनट 32 मिनट में भर सकती है। यदि दोनों Pipe को एक साथ खोल दिया जाता है तो कितने समय बाद बी को बंद कर देना चाहिए कि 18 मिनट में टैंक फिल हो जाए। देखिए ए जो है, ए के बारे में क्या पता है, बी के बारे में क्या पता है। ए जो है इसे 24 मिनट में भर सकता है और बी जो है इसे 32 मिनट में भर सकता है। अब सवाल ये, ये पूछ रहा है कि इसको कितने मिनट के बाद बंद कर दिया जाए बी को, कि टंकी जो है वो 18 मिनट में फिल हो जाना चाहिए। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, अगर 18 मिनट में टंकी फिल हो रहा है, मतलब ए तो पूरे के पूरे 18 मिनट रहेगा, मतलब वॉल्यूम जो ए फिल करेगा वो कितना होगा, 18 मिनट डिवाइडेड बाय 24 मिनट, क्योंकि पूरा टंकी भरने में तो 24 मिनट लगता है, 18 मिनट के लिए चलेगा तो 18 बटे 24 इतना हिस्सा वॉल्यूम जो है वो ए भरेगा, मतलब कि ये तीन चौथाई वॉल्यूम ए भरने वाला है, मतलब बी जो वॉल्यूम फिल करेगा वो एक चौथाई वॉल्यूम होगा। अब एक चौथाई वॉल्यूम फिल करने के लिए इसको टाइम कितना लगता है? देखिए भाई, अगर ब-, पूरा का पूरा टंकी भरना है तो 32 मिनट लगेगा, लेकिन अगर एक चौथाई वॉल्यूम फिल करना है तो 32 का भी एक चौथाई मतलब 8 मिनट में टंकी फिल हो जाएगा कि नहीं बी द्वारा। अब आप खुद बताइए कि अगर 8 मिनट में टंकी फिल हो जा रही है, क्योंकि अगर बी जो है 8 मिनट में शेष कार्य को कर दे रहा है, मतलब बी को 8 मिनट के बाद बंद करना होगा, ठीक। मतलब बी केवल 8 मिनट के लिए ही चलना चाहिए, क्योंकि उसके पास उसके हिस्से में जो कार्य आ रहा है वो एक चौथाई कार्य आ रहा है, और एक चौथाई कार्य करने के लिए बी को केवल 8 मिनट लगता है, ठीक है। इससे बढ़िया यहाँ पर अप्रोच नहीं हो सकता, फटाफट कैलकुलेशन करना है और सिंपल सा तरीका है, आप वॉल्यूम का फ्रैक्शन देखिए और डायरेक्टली टाइम पर उसको फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई कर दीजिए। Having the same capacity, 9 taps fill up a tank in 20 minutes. How many taps of same capacity are required to fill up the same tank in 15 minutes? तो देखिए, अगर 9 नल जो है टंकी को 20 मिनट में फिल करती है, तो 15 मिनट में फिल करने के लिए कितने यहां पर नल लगने चाहिए, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो 3 से ये कट जाएगा, 5 से इसको 4 बार कट जाएगा, तो ये हो गया x का वैल्यू कितना आ गया, तो 12, ठीक। तो सिंपल सा मैं यहां पर क्या यूज कर रहा हूं, वॉल्यूम जो होता है N M D into H, इसी चीज को हम यहां पर यूज कर रहे हैं कि एफिशिएंसी वो होती है कि कितने यहां पर Pipe जुड़े हुए हैं, टाइम वो होता है जो यहां पर टाइम लग रहा है। तो एफिशिएंसी नंबर ऑफ टैप मतलब मल्टीप्लाइड बाय जितना समय लग रहा है, ठीक है। A water tank is 2/5 volume. A can fill a tank in 10 minutes, pipe B can empty in 6 minutes. If both the pipes are open, how long will it take to empty or fill the pipe? एक Pipe जो है दो पांचवा हिस्सा, इसी किसी एक पानी से टंकी जो है इसका दो पांचवा भाग जो है भरा हुआ है। ए इस ए एक टैंक को 10 मिनट में भर सकता है, बी इसे 6 मिनट में खाली कर सकता है। ये दोनों को खोल दिया जाए तो टैंक जो है वो भरने में या खाली करने में कितना समय लगेगा। तो पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि टैंक भरेगा कि खाली होगा। पहले आपको एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। ए जो है भरने वाला Pipe है, बी जो है खाली करने वाला Pipe है, तो इसको सर्कल कर लेते हैं। इसे 10 मिनट लगता है, इसे 6 मिनट लगता है। वॉल्यूम इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा, तो वॉल्यूम को मैंने 30 मान लिया। तो ए की एफिशिएंसी जो है साठ बट तीन बटा तीस बटा, अ, दस होगा, मतलब 3 यूनिट। बी की एफिशिएंसी जो है ये हो जाएगी तीस बटा छह, मतलब 5 यूनिट। अब देखिए ये टंकी जो है वो इसका 2/5 भाग भरा हुआ है। टोटल वॉल्यूम कितना था भाई, 30 था, तो इसका 2/5 भाग कितना हो जाएगा, two by five multiplied by thirty. 5 से काटोगे तो यहां पर आ जाएगा 12 यूनिट, मतलब 12 यूनिट जो है, 12 यूनिट इस टंकी का फुल है। मतलब ये टंकी की यदि मैं बात करूं तो यहां पर 12 यूनिट ये भरा हुआ है।
यहां पर जो है 12 यूनिट भरा हुआ है और यहां से जो है टंकी का 18 यूनिट खाली है, टंकी का 18 यूनिट भी खाली है। तो देखिए इसमें आगे आपको पहले समझना होगा कि यहाँ टंकी भर रहा है कि खाली हो रहा है। तो देखिए अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा गौर करें तो यहाँ से ये खाली करने वाला टैप है, मतलब ये नीचे लगा होगा बी, और ये भरने वाला टैप है तो ये ऊपर लगा होगा ए। ए एक एक मिनट में तीन तीन यूनिट फिल कर रहा है तो ये एक एक मिनट में पांच पांच यूनिट खाली कर रहा है। मतलब ज्यादा शक्तिशाली कौन है, ज्यादा क्षमता किसकी है, ये खाली करने वाली की क्षमता है। मतलब टंकी यहां से खाली होगी कि भरेगी, सिंपल सी बात है, टंकी यहां से खाली होगी। अब जब खाली होने की बात हो रही है तो वॉल्यूम आप कौन सा यूज करोगे, ये 12 वाला। यदि कोई ऐसा सवाल मिल जाए जिसमें ये जो भरने वाला नल है इसकी क्षमता ज्यादा हो जाए तो अब आप वॉल्यूम लेंगे 18, क्योंकि 18 वॉल्यूम आपको फिल करना है इस टंकी को भरने में और 12 वॉल्यूम आपको खाली करना है इस इस टंकी को खाली करने के लिए। अब सिंपल सी बात है कि यहां से जो है वॉल्यूम खाली होगी और एफिशिएंसी हो जाएगी बी माइनस ए की, मतलब पांच माइनस तीन की, मतलब 2 यूनिट का यहां से एफिशिएंसी। टाइम जो है वो वॉल्यूम डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी होती है और खाली कितना करना है हमें, 12 यूनिट खाली करना है, क्योंकि टंकी जो है इतना भरा हुआ है, दो बटे पांच हिस्सा 30 का, जो कि 12 होता है, और आपकी एफिशिएंसी जो है वो 2 यूनिट की है, मतलब 6 मिनट में ये टंकी भर जाएगा, 6 मिनट, ठीक, 6 मिनट्स टू एम्प्टी, मतलब ए जो है सवाल का सही। यहां तक समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है two pipes A and B can fill a cistern in 24 minutes 30 minutes respectively. There is also an outlet pipe C. If all the three pipes are open together the cistern is filled in 20 minutes. How much time will it take for C to empty the full cistern? तो देखिए दो Pipe है ए और बी जो कि क्रमशः 24 मिनट और 30 मिनट में भर सकते हैं। एक निकासी Pipe सी भी है। यदि तीनों Pipe को एक साथ खोल दिया जाता है तो टंकी जो है 20 मिनट में भर जाती है। Pipe सी द्वारा टंकी को खाली करने का कितना समय है ये हमें बताना है। तो देखिए ए एक Pipe है, बी एक दूसरा Pipe है और सी खाली करने वाला Pipe है। तो ए बी सी का कंबाइंड टाइम भी आपको दिया है, जिसमें से सी खाली करने वाला Pipe है तो मैंने ए बी लिखा है, सी को सर्कल किया है क्योंकि सी खाली करने वाला Pipe है, और तीनों Pipe को एक साथ खोलने का समय दिया है इसलिए तीनों का वहां पे ए बी सी मैंने लिखा हुआ है। इसको 24 मिनट लगता है तो यहां मिनट लिख लेते हैं, ये फिल करने वाला समय, ये 30 मिनट अगेन फिल करने वाला समय, 20 मिनट अगेन फिल करने वाला समय, तीनों का एलसीएम लोगे तो कितना आ जाएगा 120 यूनिट। ये आपका है भाई वॉल्यूम, ये आपका है वॉल्यूम। तो यहां से एफिशिएंसी की हम बात करें तो एफिशिएंसी हो जाती है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक है। तो ए की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 120 डिवाइडेड बाय 24, मतलब कि 5 की एफिशिएंसी। बी की एफिशिएंसी बात करें तो 120 डिवाइडेड बाय 30 हो जाएगी, मतलब कि 4 की एफिशिएंसी। ए की एफिशिएंसी प्लस बी की एफिशिएंसी माइनस सी की एफिशिएंसी, क्योंकि यहां तीनों की एफिशिएंसी कंबाइंड है, जिसमें से सी खाली है तो ए और बी जुड़ेंगे लेकिन सी माइनस होगा, और क्योंकि भर रहा है यहां पर ज्यादा पावरफुल ये, ये दोनों है तो इसलिए ए प्लस बी को पॉजिटिव लिया गया, सी को नेगेटिव लिया गया। 20 से काटने पर यहां 6 वैल्यू आएगा। आपसे पूछ रहा था time taken by C to empty the tank, तो वॉल्यूम आपके पास होना चाहिए और सी की एफिशिएंसी आपके पास होनी चाहिए। और जब ये सारी इंफॉर्मेशन है तो सी के इंफॉर्मेशन, सी का एफिशिएंसी निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ए का वैल्यू है 5, बी का वैल्यू है 4, तो ए प्लस बी कितना हो गया 9 हो गया।
माइनस सी करोगे तो 6 आएगा, मतलब सी का मान कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, ठीक। तो सी का मान यदि निकालना है तो ये हो जाएगा वॉल्यूम जो कि 120 डिवाइडेड बाय 3, मतलब 40 मिनट में ये जो टंकी है, मतलब पूरी भरी हुई टंकी है, उसको सी अगर अकेला खाली कर रहा है तो वो 40 मिनट में इसको पूरा खाली कर देगा, ठीक है। चलिए next question, a cistern is normally filled in 8 hours but takes 2 hours longer because of a leak in the bottom. If the cistern is full then the leak will empty it in what time. तो देखिए पिछले सवाल जैसा ही है, बस यहाँ खाली करने वाले पाइप के जगह क्या दिया हुआ है कि एक लीकेज है टंकी के तली पे यानी नीचे। देखिए एक टंकी के समांतर 8 घंटे में भर जाता है, लेकिन तली में एक छिद्र है जिसकी वजह से टंकी को भरने में 2 घंटा अधिक समय लगता है। तो यदि पूरी टंकी भरी हुई है तो छिद्र इसे कितने दिन में खाली करेगा ये बताना है, कितने देर में, ठीक है। तो समझिए पिछले सवाल जैसा ये ए जो है इसको हम मान लेते हैं कि ये भरने वाला पाइप है और ए प्लस बी है जिसमें बी खाली करने वाला एक लीकेज है। तो टंकी जो है उसमें एक लीकेज है यहां पर, ठीक है। तो पाइप की जगह पर क्या दिया, लीकेज दिया हुआ है। ए अकेले जब भरता है तो इसे 8 घंटे लगते हैं नॉर्मली, लेकिन क्योंकि यहां पे खाली भी हो रहा है तो यहां पर एक्चुअली 2 घंटा एक्स्ट्रा लगेंगे क्योंकि यहां पर एक लीकेज भी दिया हुआ है। 2 घंटा एक्स्ट्रा मतलब 8 घंटे में 2 घंटा जोड़ोगे तो 10 घंटे लगेंगे। इन दोनों का एलसीएम कितना हो गया, 40 हो गया। इसको वॉल्यूम मान लेते हैं, मतलब ए की एफिशिएंसी 40/8 5 हो जाएगी, बी की एफिशिएंसी जो है 40/10 मतलब कि 4 हो जाएगी। एक्चुअली बी नहीं, ए माइनस बी की एफिशिएंसी है ये, ठीक। अब आपसे पूछ रहा है कि time taken by B to empty the full pipe, तो वॉल्यूम डिवाइडेड बाय बी की एफिशिएंसी हो जाएगी, तो 40 की इसकी वॉल्यूम है और ए की जगह यदि मैं 5 डालूं तो 5 माइनस बी जो है ये 4 होता है, तो चा-, बी का वैल्यू कितना हो गया, 1 हो गया। तो 40 डिवाइड बाय 1 करोगे तो 40 घंटे लगेंगे इसको टंकी को खाली करने में। तो 40 hours is the correct answer, C जो सवाल का सही उत्तर होगा। यहां तक समझ में आ गई बात है। चलिए, a cistern has a leakage which would empty it in 8 hours. A tap is turned on which admits 6 liters per minute into the cistern and it is now emptied in 12 hours. The cistern can hold how much? तो देखिए यहां से अब मैंने वॉल्यूम से रिलेटेड प्रश्न लिया, यानी कि टंकी के वॉल्यूम के आधारित एक दो प्रश्न अभी हम देखते हैं, ठीक। आपको दिया हुआ है टंकी के छिद्र होने से जो टंकी 8 घंटे में खाली होती है, लेकिन एक नल है जिसे खोल दिया जाता है ऊपर से, तो टंकी जो है वो यहां से अब जो कि टंकी को भरती है 6 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से। अब जो है टंकी 12 घंटे में खाली होती है, यानी अभी भी खाली हो रही है, लेकिन पहले जो है 8 घंटे में खाली होती थी तो अब 12 घंटे में खाली हो रही है, ठीक। तो आपको देख-, बताना है टंकी की क्षमता क्या है। सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सपोज करिए कि यहां से अब देखिए टंकी खाली हो रही है, मतलब मान लेता हूं कि ये ए जो है ये खाली करने वाला पाइप है और बी जो है टंकी को यहां से भर रहा है, जिसका यहां पर दिया हुआ है 6 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ये भरता है, ठीक। अब सवाल में दिया है जब ए अकेले खाली करे तो इसे 6 घंटे लगते हैं, ठीक, 8 घंटे लगते हैं, सॉरी 8 घंटे लगते हैं, 8 आवर्स।
और जब ए खाली कर रहा है साथ में बी इसे भर रहा है, क्योंकि यहां पर अभी भी टंकी खाली हो रही है तो हम मानेंगे कि ए ज्यादा शक्तिशाली है क्योंकि खाली करने वाले की क्षमता ज्यादा है, तो हम यहां पर इसको पॉजिटिव लेंगे, इसको नेगेटिव ले लेंगे क्योंकि टंकी खाली हो रही है, ठीक। और यहां पर टाइम कितना लग रहा है, अब यहां पर 12 घंटे लग रहे हैं, 12 घंटे, ठीक। इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो 24 आएगा, मतलब ए की जो एफिशिएंसी है, ए जो खाली करने वाले Pipe है इसकी जो एफिशिएंसी है वो कितने की है, तो 24 डिवाइडेड बाय 8, 24 डिवाइडेड बाय 8 करोगे तो 3 की एफिशिएंसी। और ए माइनस बी की एफिशिएंसी की बात करूं तो क्योंकि यहां ए खाली कर रहा है, बी भर भी रहा है, इस, इस केस में 2 की एफिशिएंसी है, ठीक। अब आपको समझना है कि अगर इसका मान 3 है, माइनस का 1 किया गया, मतलब, मतलब यहां माइनस का 1 करोगे तभी तो 2 आएगा ना, मतलब बी की एफिशिएंसी 1 है। वॉल्यूम को हमने यूनिट में लिया है, टाइम जो है आवर्स में है, मतलब ये जो एफिशिएंसी निकल के आया है ये यूनिट पर आवर में निकल के आया है। किसमें निकल के आया है? यूनिट प्रति आवर में निकल के आया है। और आपको यहां पर क्या मिला, 1 यूनिट पर आवर का। 1 यूनिट पर आवर का जो मान दिया हुआ है वो दिया हुआ है 6 लीटर प्रति मिनट का, 6 लीटर प्रति मिनट का, ठीक। अगर ये 6 लीटर प्रति मिनट है तो आपको समझ में आना चाहिए कि मिनट को हमें पहले आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने 1 यूनिट पर आवर लिया है तो ये भी 6 लीटर प्रति आवर के हिसाब से होना चाहिए था। अगर 1 मिनट में इतना फिल हो रहा है तो 1 घंटे में क्या होगा, यहां पर आपको इसमें 60 गुना कर देना पड़ेगा। मतलब यहां से मैं क्या कर सकता हूं, इसको मल्टीप्लाइड बाय 60 कर लेते हैं, 60 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और ये हो जाएगा अब लीटर प्रति आवर, ठीक। मतलब 1 यूनिट पर आवर बराबर है छह इंटू सिक्सटी, मतलब 360 लीटर प्रति आवर। तो अगर 1 यूनिट 360 के बराबर है तो 24 यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, वॉल्यूम टोटल आ जाएगा 24 मल्टीप्लाइड बाय 360, ठीक। मतलब बताइए इसका वैल्यू कितना आएगा, तो 24 इंटू अगर छ-, इतना करना है तो देखिए बहुत सिंपल सी तरीके, तरीके जो है मैंने आपको बहुत पहले से बता के रखा है। ये 30 से 6 कम है, 30 से 6 ज्यादा है, 30 से 6 कम, 30 से 6 ज्यादा का मतलब 30 का स्क्वायर ले लीजिए, 30 का स्क्वायर होता है 900 और 900 में 6 का स्क्वायर यानी 36 माइनस कर दीजिए, 36 माइनस करोगे तो ये वाला वैल्यू आएगा 864 का, ठीक। तो 864 आप यहां पर बिना पेन चलाए इस कैलकुलेशन को कर सकते हैं, जो कि मैंने बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक में बताया आपको। 24 और 36 देखते साथ समझ में आता है एक वैल्यू 30 से 6 कम है, एक वैल्यू 30 से 6 ज्यादा है, तो 30 का स्क्वायर माइनस 6 का स्क्वायर, इस चीज को आप माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। 30 का स्क्वायर 900 होता है, 6 का स्क्वायर 36 होता है, 900 में 600 माइनस करोगे तो 864 आएगा और एक जीरो एक्स्ट्रा था तो यहां पर इतना, तो ये इतना लीटर जो है टोटल कैपेसिटी हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Two pipes can fill a tank in 24 and twenty, 20 and 24 minutes respectively. A waste pipe can empty in 3 gallon per minute. All the three pipes working together can fill the tank in 15 minutes. What is the capacity of the tank? Same सवाल यहां पर है, तो इसको सॉल्व कर सकते हैं आप लोग। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ चुका है इस तरीके का प्रश्न। तो आपको वॉल्यूम कैसे निकालना है इसके आधारित मैंने कुछ सेकंड क्वेश्चन लिया है ताकि आपसे इस तरीके का सवाल बने। तो यहां दो Pipe है, ए और बी।
मिनटों में बात करें तो मिनट में पहले वाले को लगता है 20 मिनट, दूसरे वाले को लगता है 24 मिनट इसे फिल करने में। और तीनों के तीनों Pipe जब खोल दिए जाए, जिसमें से एक वेस्ट Pipe है, और ये वेस्ट Pipe जो है सपोज करिए कि सी है, मतलब देखिए ए है, ये बी है, ए और बी, साथ में यहां एक सी जुड़ा हुआ है, सी जो है 3 गैलन्स पर मिनट के हिसाब से इस टंकी को खाली कर रहा है, वेस्ट Pipe है। और जब तीनों को खोल दिया जाता है तो ए बी तो भरने वाले Pipe है, सी खाली करने वाला Pipe है, और जैसे ही इसको भी भर देते हैं तो तीनों के तीनों मिलकर 15 मिनट में इसे फिल करेंगे। यदि मैं यहां से वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम होता है भाई इन तीनों का एलसीएम, इन तीनों का एलसीएम हो जाएगा 120 यूनिट, इतना हम वॉल्यूम मान के चलते हैं। जैसे ही आप इतना वॉल्यूम मानोगे तो यहां से जो एफिशिएंसी होती है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम होता है, मतलब अगर इसको मैंने यूनिट्स में लिया है तो ये यूनिट प्रति मिनट में आएगा, इस चीज का आपको ध्यान रखना है, यूनिट प्रति मिनट में, और यहां पर गैलन्स प्रति मिनट है। तो आप डायरेक्टली यहां पर पिछले वाले में जो हमको कन्वर्जन करने की जरूरत थी वो यहां करने की जरूरत नहीं, क्योंकि पिछले वाले में पर आवर था और जो वैल्यू दिया था पर मिनट था, लेकिन यहां पर आपका ये भी पर मिनट है, ये भी पर मिनट है, डायरेक्टली जो वैल्यू आएगा उसको आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक। तो 120 बटा बीस करोगे तो 6 आएगा, ये हो गया ए की एफिशिएंसी यूनिट प्रति मिनट। एक सौ बीस बटे चौबीस करोगे तो बी की एफिशिएंसी आ जाएगी 5 की, और A plus B minus C की जब बात हो रही है यहां पर एक सौ बीस बटा पंद्रह होगा, मतलब 8 आ जाएगा, ठीक। तो सिंपल सी बात सी की बताइए क्या हो गया, ये अगर 6 है, ये अगर 5 है, दोनों को जोड़ोगे 11 होगा, ग्यारह, ग्यारह माइनस सी करने पर 8 आ रहा है, मतलब सी की जो एफिशिएंसी है वो 3 यूनिट प्रति मिनट की है, और सवाल में दिया हुआ है कि यही जो है 3 गैलन प्रति मिनट के हिसाब से है, मतलब एक यूनिट बराबर एक गैलन, एक यूनिट बराबर एक गैलन, क्योंकि 3 यूनिट बराबर 3 गैलन है, तो 120 यूनिट बराबर 120 गैलन हो जाएगा। सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। यहां से बढ़ते हैं हम आगे, ठीक। A pump can fill a tank in 2 hours. Because of a leakage, it, it is taking two one by three hours to fill the tank. What is the leak will drain the water in how much time? तो देखिए एक पंप है जो कि यहां से ए है और दूसरा एक लीकेज है, और इस लीकेज के वजह से ज्यादा समय लग रहा है, तो इसे 2 घंटे लग रहे थे, लीकेज से की वजह से 2 सही 1/3 घंटे, तो थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस वन करोगे तो सेवन बाय थ्री आवर्स होगा। कितना हो जाएगा सेवन बाय थ्री आवर्स, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब इन दोनों का एलसीएम ले लोगे तो वॉल्यूम आएगा, इन दोनों का एलसीएम वॉल्यूम होता है, इन दोनों का एलसीएम लोगे तो 2 और 7 का एलसीएम 14 होता है, ये आपका एलसीएम हो गया, ठीक। यहां से एफिशिएंसी की बात करें तो एफिशिएंसी होता है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम, मतलब 14 डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो 7 आ जाएगा, ये हो गई ए की एफिशिएंसी। अब यहां ए माइनस लीकेज की एफिशिएंसी है, क्योंकि जो छिद्र है, छिद्र होने की वजह से यानी जो लीकेज है उसकी वजह से इतना समय लग रहा था, तो 14 डिवाइडेड बाय सात बाय तीन करोगे तो यहां पर 6 यूनिट आएगा, जो कि ए माइनस लीकेज की एफिशिएंसी। तो ए की जगह 7 डाल देंगे, माइनस लीकेज है तो ये 6 है, मतलब लीकेज का एफिशिएंसी 1 यूनिट का है। और सवाल यही पूछ रहा था कि पूरी टंकी को खाली करने में छिद्र कितना समय लगेगा, तो टाइम टेकन बाय लीकेज जो होगा ये हो जाएगा वॉल्यूम डिवाइडेड बाय लीकेज की एफिशिएंसी जो कि 8 है, एक है, तो 14 डिवाइडेड बाय 1 कर लीजिए, 14 घंटे में ये जो है पूरा का पूरा खाली कर देगा। मतलब यहां से डी जो है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा और लीकेज से रिलेटेड अगर कोई भी प्रश्न आपके एग्जाम में आए जरूर आपसे बनना चाहिए। ये भी मैंने इस पैटर्न का सेकंड क्वेश्चन यहां पर आपको कराया है, आपका अच्छा खासा प्रैक्टिस हो रहा होगा, ठीक है, Pipe and Cistern के सवाल का। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अब यहां से मैं कुछ एफिशिएंसी से रिलेटेड सवाल देखूंगा, ठीक है। तो यहां पर देखिए अभी तक हमने जो क्वेश्चन देखे वो टाइम रिलेटेड देखे, और कोई अगर इस यहाँ, यहाँ पर टंकी को आ, मतलब खाली कर रहा है उसके ऊपर रिलेटेड हमने देखा क्वेश्चंस, ठीक है। अब यहां से हम देखते हैं कि अगर एफिशिएंसी रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आए तो कैसे सॉल्व करना है। देखिए यहां दिया हुआ है a pipe of diameter D drain of the tank in 40 minutes, मतलब एक Pipe ए है, इसको 40 मिनट लगते हैं इसको खाली करने में, और साथ में बोला गया है कि the time taken by a pipe of diameter 2D for doing the same job. अब यहां से अगर डायमीटर 2D हम कर दें तो यहां पर इसी जॉब को करने में कितना समय लगेगा, यानी कि पहले एक निश्चित किसी Pipe है जिसकी व्यास d थी तो 40 मिनट में खाली हो रहा था, अगर 2D के व्यास जो है इस, इसी टंकी को, यानी इसी टंकी को खाली करने में अगर व्यास 2D वाले एक Pipe को समान कार्य मतलब कि समान टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखिए वॉल्यूम को हम 40 ही ले लेते हैं, तो इसकी एफिशिएंसी एक हो जाएगी, ये एक ही एफिशिएंसी। और देखिए एफिशिएंसी जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एरिया होता है Pipe का, और अगर Pipe के व्यास की बात हो रही है तो पाई आर स्क्वायर इसका एरिया हो जाएगा, मतलब आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं पाई डायमीटर का स्क्वायर बटा चार। मतलब कि आपको ये समझना है कि अगर यहां पे डायमीटर एक है तो इस वाले Pipe का दूसरा जो Pipe है उसका डायमीटर जो है टू डी है, टू डी है, क्योंकि अगर ये डी है तो टू डी है, मतलब इसका जो एफिशिएंसी होगा वो स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा, मतलब अगर इसका एफिशिएंसी एक है तो इसका एफिशिएंसी चार हो जाएगा, अगर दोगुना आपने कर दिया तो ये चार हो जाएगा। तो चार से इसको बांट दीजिए तो इसको जो टाइम लगेगा वो दस मिनट का लगेगा, ठीक बात समझ में आई। टाइम होता है भाई वॉल्यूम डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। तो अगर मैं बी की बात कर रहा हूं तो बी की एफिशिएंसी, तो अगर इसकी एफिशिएंसी एक थी क्योंकि इसका दोगुना डायमीटर है तो इसकी एफिशिएंसी चार गुना हो जाएगी। चालीस यूनिट को खाली करने में इसे चार के हिसाब से इसकी एफिशिएंसी चलेगी, तो दस मिनट में जो है ये टंकी को खाली कर देगा। तो एफिशिएंसी रिलेटेड सवाल इसमें भी आते हैं। तो अगर Pipe के एरिया से रिलेटेड है तो आपको यहां पहले एरिया का रेशियो लेना होगा, जो एरिया का रेशियो उसके हिसाब से आपका एफिशिएंसी यहां चेंज होगा। देखिए अब सवाल यहां पर दिया हुआ है, in what time will a cistern be filled if three pipes whose diameters are in the ratio 1 1 by 1 1 by 3 and 2 centimeters run together when largest alone can fill in 122 minutes and the amount of water flowing in each pipe is proportional to the square of the diameter. तो ज्ञात क्या करना है भाई, यहां पर दिया हुआ है कि, अ, कीजिए कि कितने समय में एक टंकी को एक साथ तीन Pipe से भर दिया जा सकता है जिसकी व्यास का आपको दिया हुआ है एक सेंटीमीटर, एक सही, एक बटा तीन सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर, जहां सबसे बाद में अकेले, मतलब कि सबसे बाद में अकेले को 122 मिनट में भर सकता है। मतलब कि देखिए अलोन लार्जेस्ट Pipe जो है वो सबसे बड़ा होगा, यहां पर सबसे बड़ा Pipe जो है अकेले, ये बाद नहीं होगा, सबसे बड़ा होगा, ये सबसे बड़ा Pipe इसे जो है अकेले जो है 122 मिनट में भर सकता है, तो प्रत्येक Pipe कितने समय में इसे भरेंगे। तो सबसे पहले तो ए बी सी के डायमीटर के अनुपात हम निकाल लेते हैं, क्योंकि डायमीटर के हिसाब से ही इनका एफिशिएंसी होगा इसके स्क्वायर, क्योंकि व्यास के वर्ग का समानुपाती दिया हुआ है। तो पहले व्यास का रेशियो ले लीजिए, एक अनुपात चार बटा तीन अनुपात दो है, ठीक। तो अगर मैं तीन से इसको मल्टीप्लाई कर लूं तो तीन यहां से हट जाएगा, ये तीन यहां पर आ जाएगा और ये जो है ये छह बन जाएगा, ठीक है। मतलब तीन अनुपात चार अनुपात छह के हिसाब से इनका क्या है, व्यास है, ये ये इनके डायमीटर का रेशियो है, यानी कि इनके व्यास का रेशियो है। तो अगर एफिशिएंसी की हम बात करें तो ए अनुपात बी अनुपात सी का जो एफिशिएंसी होगा वो तीन का स्क्वायर यानी नौ, चार का स्क्वायर यानी सोलह, छह का स्क्वायर यानी छत्तीस, इसके हिसाब से इनकी एफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक है। तो ए है, बी है और सी है। ए बी सी के टाइम के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दिया, वॉल्यूम के बारे में नहीं दिया, लेकिन एफिशिएंसी के बारे में ये पता चल गया कि इसका एफिशिएंसी नौ है, दूसरे का सोलह है, तो तीसरे का छत्तीस है, ये हमें पता चल गया, ठीक। अब देखिए सवाल को सॉल्व करते हैं। आपको क्या दिया हुआ है कि आपको सबसे बड़ा जो डायमीटर है, सबसे बड़ा डायमीटर वाला जो नल है, इसे 122 मिनट में फिल करता है, ये हमें दिया हुआ है इंफॉर्मेशन। तो वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम होता है एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम, यानी वॉल्यूम हो जाएगा 122 गुणे छत्तीस, छत्तीस एफिशिएंसी है, 122 मिनट में ये फिल हो रहा है। आपको क्या निकालना है, टाइम टेकन जब तीनों मिलकर इसे फिल करें, तो volume divided by A plus B plus C जो है ये इसका टाइम हो जाएगा। तो वॉल्यूम जो है ये 122 मल्टीप्लाइड बाय 36, ये तो चेंज नहीं हो रहा है। एफिशिएंसी जो है तीनों को जोड़ देंगे तो यहाँ पर 25 प्लस इतना करोगे तो यहाँ पर 61 इनकी एफिशिएंसी हो जाएगी कंबाइंड, क्योंकि तीनों मिल जाएंगे तो ए की एफिशिएंसी 9, बी की एफिशिएंसी 16, सी की एफिशिएंसी 36, तीनों की एफिशिएंसी जुड़ जाएगी तो 61 की एफिशिएंसी आ रही है, ठीक। तो ये इसको दो बार काटेगा, मतलब बहत्तर घंटे लगेंगे जब तीनों के तीनों एक साथ काम करें तो यहाँ बहत्तर घंटे, सॉरी बहत्तर मिनट में ही सारी चीजें कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ मिनट में दिया हुआ है। Clear? If two pipes function simultaneously, the reservoir will be filled in 12 hours. One pipe fills the reservoir 10 hours faster than the other. How much, how many hours does the faster pipe take to fill the reservoir? तो देखिए सवाल दिए, देखिए यहाँ क्या दिया हुआ है, बोल रहा है दो Pipe जो है एक साथ काम करते हैं तो जलाशय को 12 घंटे में भरा, भर लेते हैं ये लोग दोनों मिलकर, लेकिन अगर एक Pipe जो है वो जलाशय को ज-, 10 घंटे ज्यादा तेजी से भरता है, जलाशय को भरने में तेजी से काम करने वाले को कितना समय लगेगा बताना है। तो देखिए यहां पर जो ऑप्शंस है, देखिए इस सवाल को डायरेक्टली सॉल्व करोगे काफी टाइम लगेगा। आपके पास ऑप्शंस है और ये ऑप्शन है कि तेजी से भरने वाले को कितना समय लग रहा है, मतलब अगर तेजी से भरने वाले को इतना समय लग रहा है तो अगर ये तेजी से भरने वाले का समय है तो धीमे भरने वाले का समय इससे 10 घंटे ज्यादा यानी 45 घंटे यहाँ, यहाँ पे 30 घंटे, यहाँ 40 में 30 10 जोड़ोगे तो 50 घंटे, यहाँ बया-, अ, 32 में 30 जो-, 10 जोड़ोगे तो 42 घंटे आएंगे। इतना इतना टाइम लग रहा है। अब देखिए आप कुछ चीजों को सोचिए कि हमारा जो उत्तर आना चाहिए वो 12 घंटे आना चाहिए। 12 घंटे मतलब 6 का मल्टीपल होना चाहिए, और 6 का मल्टीपल ऐसा वैल्यू देखिए जो यहां पर एलसीएम लेने पर 6 का मल्टीपल दे, ठीक है। तो 6 के मल्टीपल में आप स-, समझ सकते हैं कि यहां से आपका 6 का मल्टीपल निकलेगा, ठीक।
क्योंकि वहां पर भी कहीं ना कहीं 12 है, तो 12 का मल्टीपल जो है या 6 का मल्टीपल भी आप समझ सकते हैं, क्योंकि 12 के मल्टीपल में वॉल्यूम होना चाहिए तभी जाके आपका उत्तर 12 घंटे आएगा। मेरे को डायरेक्टली दिख रहा है कि 20 और 30 का एलसीएम लेने पर 60 होता है, तो यहां पर उत्तर आने की संभावना बढ़ जाती है। तो मैं एक बार इससे चेक कर लेता हूं, क्योंकि 10 घंटे का डिफरेंस है ए और बी में। अगर ये 20 घंटे ले रहा है तेज वाला तो 30 घंटे धीमे वाला ले रहा है। इसका एलसीएम 60 है वॉल्यूम, ठीक है, और इसका एफिशिएंसी 3 का, इसका एफिशिएंसी 2 का, मतलब ये ए की एफिशिएंसी है, ये बी की एफिशिएंसी है। जैसे ही मैं दोनों को जोड़ दूं ए प्लस बी को, तो यहां पर 5 आएगा। Time taken by A plus B कितना हो जाएगा, 60 डिवाइडेड बाय 5, तो यहां 12 घंटे आ रहा है। मतलब सारे चीजें सेटिस्फाई हो रही है, 12 घंटे में दोनों मिलकर फिल कर रहे हैं, इन दोनों का डिफरेंस 10 है, तो आंसर यही होगा। तो देखिए थोड़ा स्मार्टली आप इस तरीके के सवाल को सॉल्व करिए, क्योंकि जब आप डायरेक्टली इसको बेसिक से सॉल्व करने जाएंगे तो आपका टाइम काफी वेस्ट होगा, क्योंकि आप बेसिक से कैसे सॉल्व करेंगे। टाइम आप ले लेंगे ए का जो है टी, बी का टाइम आप ले लेंगे यहां पर टी प्लस टेन। इस तरीके से आपको यहां पर जब एलसीएम लेने की बारी आएगी तो एलसीएम यहां पर कुछ लेंगे, सॉल्व करना चालू करेंगे तो बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव हो जाएगा, सवाल सॉल्व नहीं होगा। ठीक, तो मैंने क्या किया, मैंने ऑप्शंस को यूज किया और फटाफट कैलकुलेशन देखा कि क्या हम यहां पर लें वैल्यूज को, तो मेरे को 20 और 30 वाले से समझ में आया कि 12 घंटे यहां से बन सकता है, तो इसलिए मैंने उसको डायरेक्टली चूज किया। ठीक, तो ऑप्शन जब चूज करना है तो उसमें भी आप स्मार्टली सोचिए कि कौन से ऑप्शन को हम पहले चूज करें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। A boy can fill a tank of water. Boy and girl are filling a tank of water. Boy fills 4 liter in 3 minutes, girl fills 3 liter in 4 minutes. Then find the time taken when both are filling 100 liters of water in the tank. तो देखिए सवाल में दिया हुआ है एक लड़का और लड़की मिलकर किसी टंकी को भर रहे हैं पानी से। लड़का जो है 3 मिनट में 4 लीटर और लड़की जो है चार, चार मिनट में, अ, 3 लीटर पानी भरती है। तो दोनों मिलकर इसको 100 लीटर पानी भरने में कितना समय लगाएंगे। तो टाइम जब भी निकालना है तो टाइम हमेशा होता है भाई volume divided by efficiency. Boy की एफिशिएंसी क्या है, एफिशिएंसी अगेन, अब देखिए टाइम अगर वॉल्यूम बाय एफिशिएंसी है तो एफिशिएंसी वॉल्यूम बाय टाइम होता है। बॉय की एफिशिएंसी है कि 4 लीटर पानी 3 मिनट में भरता है तो चार बाय तीन लीटर प्रति मिनट की एफिशिएंसी है। गर्ल की एफिशिएंसी क्या है, तो 3 लीटर पानी भरती है 4 मिनट में तो तीन बाय चार लीटर प्रति मिनट की है। जब दोनों मिल जाएंगे तो दोनों मिलकर एक साथ जब यहां पर टंकी को भरना चालू करेंगे तो बॉय प्लस गर्ल की जो कंबाइंड एफिशिएंसी है वो चार बाय तीन प्लस तीन बाय चार की होगी, मतलब एलसीएम 12 हो जाएगा तो ऊपर 16 प्लस 9 यानी 25 लीटर प्रति मिनट की एफिशिएंसी। टाइम क्या है भाई, तो वॉल्यूम आपको 100 भरना है और एफिशिएंसी 25 बाय बारह की है तो 25 डिवाइडेड बाय 12 कर लीजिए। ठीक है, अगर इसको हम काटेंगे 25 से तो यहां पर 4 आएगा, 4 मल्टीप्लाइड बाय 12 मतलब 48 मिनट, 48 मिनट में जो टंकी है ये भर जाएगा। ठीक है, यहां से समझ में आ गई चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दिया हुआ है a tank can be filled by pipe A in 2 hours, pipe B in 6 hours. At 10 AM pipe A was opened, at what time will the tank be filled if pipe B is opened at 11 AM. ठीक है, पाइप ए जो है वो यहां पर 2 घंटे में पाइप को भर सकता है, पाइप बी जो है यहां से 6 घंटे में इसे भर सकता है। सुबह के 10 बजे पाइप ए को खोला जाता है और पाइप बी को 11 बजे खोला जाता है, तो टंकी कितने समय भर जाएगा।
देखिए समझिए, यहां पर ए जो है एक फिलिंग Pipe है, बी दूसरा फिलिंग Pipe है। ए को अकेले इस टंकी को भरने में 2 घंटे का समय चाहिए और बी को 6 घंटे का समय चाहिए, मतलब वॉल्यूम जो है उसको हम 6 यूनिट मान लेते हैं, तो ए की एफिशिएंसी हो जाएगी 3 की और बी की एफिशिएंसी जो है ये हो जाएगी छह बटा छह, मतलब छह बटा छह मतलब 1 की। ये एफिशिएंसी है इनकी। अब बोला गया है कि इसे ए को 10 बजे खोला गया और इसे 11 बजे खोला गया, मतलब समझिए कि ये 1 घंटे में केवल और केवल ए काम कर रहा है 1 घंटे में। अब 2 घंटे में तो पूरा का पूरा टंकी भर जाता है ए द्वारा, तो 1 घंटे में जब ये 3 यूनिट फिल करेगा तो आधा टंकी तो भर ही गया। ऐसे भी देख सकते हैं कि 2 घंटे में से टाइम लगता है, 1 घंटा केवल अकेला चल रहा है तो आधा टंकी फिल हो जाएगा। या आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि 1 घंटे में ए 3 यूनिट फिल करता है और पूरा का पूरा जो है वो 6 यूनिट है, मतलब 6 में से 3 यूनिट तो ए अकेला 1 घंटे में फिल कर दिया। जैसे ही 11 बजेगा तो 11 बजने के बाद दोनों मिलकर इस टंकी को फिल करेंगे, ए और बी की एफिशिएंसी कंबाइंड एफिशिएंसी 4 होगी। अब जो वॉल्यूम टाइम जो लगेगा वो वॉल्यूम रिमेनिंग होता है। देखिए 6 में से 3 यूनिट तो अकेला ए भर दिया क्योंकि 1 घंटे के लिए ए काम कर रहा है 10 से 11 बजे के बीच। इसके बाद जो टाइम लगेगा वो हो जाएगा volume divided by A plus B की कंबाइंड एफिशिएंसी। 3 यूनिट और फिल करना है जिसमें कि 4 इनका एफिशिएंसी है, तो इतने घंटे लगेंगे। तो अगर इतने घंटे की बात हम करें तो ये आवर्स में है, आपको यहां पर टाइम निकालना है, तो जाहिर सी बात है यही उत्तर होना चाहिए, 1 घंटे से ज्यादा तो नहीं लग रहा है। तो क्योंकि 11 बजे के बाद आपका 12 भी नहीं बजेगा, ये 3 चौथाई समय लगेगा। मतलब इसमें अगर मैं 60 से मल्टीप्लाई करूं तो जो वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है 45 मिनट का, मतलब 11 बजने के बाद 45 मिनट और लगेंगे। सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है बातें? चलिए आगे बढ़ते हैं। A, B, C can fill a tank in 30 hours, 40 hours, 60 hours respectively. Pipes A, B and C are opened at 7, 8 and 10 AM respectively on the same day. When will the tank be filled? A, B, C को 30 घंटे लगते हैं, ठीक है, 40 घंटे लगते हैं और 60 घंटे लगते हैं एक टैंक को भरने में। ए उसी दिन 7 बजे, बी को 8 बजे और सी को 10 बजे खोला जाता है, तो टैंक कब भर जाएगा ये हमको बताना है, ठीक। चलिए समझते हैं। ए है, बी है और सी है, ठीक है। ए को आ, 30 घंटे लगते हैं आवर्स में, बी को 40 घंटे लगते हैं, इसको 60 घंटे लगते हैं। तो तीनों का एलसीएम ले लेंगे तो कितना 120 आ जाएगा। मतलब ए एक एक घंटे में 4-4 यूनिट फिल कर रहा होगा, बी एक एक घंटे में 3-3 यूनिट फिल कर रहा होगा, सी एक एक घंटे में 2-2 यूनिट फिल कर रहा होगा, ठीक। अब सवाल में दिया हुआ है कि ए को 7 बजे खोला जाता है, बी को 8 बजे खोला जाता है, सी को 10 बजे खोला जाता है। यहां तक समझ में आ गया, ठीक। इतने इतने टाइम के लिए खोला जाता है, मतलब 10 बजे के बाद, 10 बजे के बाद तीनों के तीनों खुले रहेंगे। तो अगर मैं यहां से देखूं एक चीज को कि कितने कितने देर यहां पर ये चलेंगे, तो देखिए 3 घंटे तो यहां से यहां तक 3 घंटे के लिए ये चलेगा, क्योंकि दस, 7 से 10 बजने में 3 घंटे लगते हैं। बी की बात करूं तो 7 से यहां पर बज-, बजने में 2 घंटे लगते हैं, मतलब 3 घंटे के लिए ए अकेला काम करे तो यहां पर 12 यूनिट ये फिल कर देगा।
तीन यूनिट के हिसाब से अगर ये दो घंटे के लिए काम करे तो तीन इंटू दो करने पर छह यूनिट ये फिल कर देगा। मतलब इतना वॉल्यूम जो है टेन ए एम तक फिल हो जाएगा by A and B, by A and B. मतलब इतना वॉल्यूम ए फिल कर देगा, क्योंकि हर एक घंटे में चार चार यूनिट फिल करता है, तो सात से दस बजने में तीन घंटे है, तो चार मल्टीप्लाइड बाय तीन बारह यूनिट ये फिल कर देगा ए। तीन यूनिट जो है बी फिल करता है एक घंटे में, तो आठ से दस बजने में दो घंटे हैं, तीन मल्टीप्लाइड बाय दो करोगे तो छह, छह यूनिट जो है ये वॉल्यूम बी फिल करेगा। अगर मैं बारह प्लस छह करूं तो अट्ठारह यूनिट जो है ये दोनों मिलकर फिल कर देंगे। अब टाइम जो होता है वो होता है वॉल्यूम रिमेनिंग। अगर एक सौ बीस यूनिट है, एक सौ बीस मिनट से अट्ठारह यूनिट फिल हो गया है तो बचा कितना, एक सौ दो यूनिट बचा, इतना वॉल्यूम फिल करना बचा हुआ है। अब कंबाइंड एफिशिएंसी हो जाएगी, क्योंकि अब बच गया है दस और दस बजे सी को भी खोल दिया जाता है, तो अब यहां से कंबाइंड एफिशिएंसी चलेगी चार प्लस तीन प्लस दो मतलब नौ की, मतलब डिवाइडेड बाय नाइन कर लेते हैं तो ये हो जाएगा फिफ्टी वन। अच्छा ठीक है, अगर इसको नौ से काटेंगे तो यहां पर तीन बार कटेगा, ये जाएगा भाई, अ, थर्टी फोर टाइम्स, ठीक है, थर्टी फोर टाइम्स का मतलब दस घंटे तो पूरा हो जाएगा। चलिए ग-, ग्यारह घंटे पूरे हो जाएंगे, ग्यारह सही एक बटा तीन घंटे, मतलब ग्यारह घंटे का मतलब क्या होता है, दस बजे से आप ग्यारह घंटे जोड़िए, दो घंटे में तो बारह बज जाएंगे, ठीक है, बारह पीएम। इसके बाद आपको ग्यारह घंटे कंप्लीट करने थे तो नौ घंटे और कंप्लीट करोगे, नौ घंटे और, तो यहां पर दो और नौ यानी ग्यारह घंटे हो गए, तो रात के नौ बज जाएंगे। इसके बाद आपका एक तिहाई घंटा और लगेगा, एक तिहाई का मतलब होता है बीस मिनट, मतलब नौ बज के ट्वेंटी मिनट्स और लगेंगे, मतलब नाइन ट्वेंटी पी एम पे डी जो सही है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो नौ बज के बीस मिनट रात को जो है इतने समय पर ये जो टंकी है पूरी तरह से फिल हो जाएगा। क्लियर। चलिए देखिए इस सवाल को देखिए, यहाँ क्या दिया हुआ है, twenty three taps are fitted in a tank, some are inlet pipes and some are outlet pipes. Each inlet pipe can fill it in twenty-four hours, each outlet pipe can fill it in forty, empty it in forty hours. If all the taps are open, then the tank will be full in forty hours. Then find the ta-, number of outlet pipes. देखिए नल टोटल जो है एक टंकी में कितने हैं, तेईस नल है, जिसमें से कुछ इनलेट है यानी कुछ भर रहे हैं और कुछ आउटलेट है यानी कुछ खाली कर रहे हैं, ठीक। प्रत्येक नल जो है वो चौबीस घंटे में टैंक को भर दे सकते हैं, मतलब कि हर एक टैंक जो है, मतलब भरने वाला जो टैंक है वो चौबीस घंटे में टैंक को भर सकता है। और प्रत्येक आउटलेट, ये प्रत्येक इनलेट के बारे में है, ये यहाँ पे थोड़ा सा आप, अ, टाइपिंग एरर है, इसको समझिएगा, ये प्रत्येक इनलेट Pipe के बारे में बताया। और प्रत्येक आउटलेट नल जो है वो चालीस घंटे में टैंक को खाली कर सकता है। यदि सभी नल को खोल देते हैं तो चालीस घंटे में टैंक भर जाता है, तो बताना है फिर आउटलेट नल की संख्या क्या है बताना है। पहले मैं आपको टाइम्स मतलब कि टाइम और, अ, यानी कि Pipe और Cistern के हिसाब से इसको सॉल्व करके बताता हूं। सेकंड मैं यहां पर शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा आपको यहां पर कि इस सवाल को कैसे हम एलिगेशन से फटाफट सॉल्व करें, ठीक है। पहले मैं आपको बता देता हूं Pipe and Cistern से कैसे इसको सॉल्व करना है। देखिए समझिए, यहां पर जो फिलिंग Pipe है, फिलिंग Pipe को एफ मान लेते हैं और जो यानी इनलेट Pipe को या फिर आई मान लेते हैं, ठीक है।
इनलेट Pipe को मैं मान लेता हूं आईपी, आउटलेट Pipe को मैं मान लेता हूं ओपी। इनलेट Pipe एक एक जो है वो इसे 24 घंटे में भरते हैं, तो ये 24 घंटा यहां पर इसका टाइम हो जाएगा। आउटलेट Pipe की मैं बात करूं तो 40 घंटे में ये खाली करता है एक एक Pipe. इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो 120 आ जाएगा, इतना इसका वॉल्यूम हो गया, ठीक। तो अगर इसके एफिशिएंसी की बात करें, मान लेते हैं कि इसको ए है, इसको बी मान लेते हैं, ठीक। तो ए की एफिशिएंसी क्या है, तो ए की एफिशिएंसी है भाई 5 की, बी की एफिशिएंसी क्या है, तो बी की एफिशिएंसी है 3 की, ठीक। अब यहां से आपको बताया गया है कि कुछ इनलेट Pipe है तो कुछ आउटलेट Pipe है। मान लेते हैं कि X number of inlet pipe है, Y number of outlet pipes, इतने हमारे इनलेट और इतने हमारे पास आउटलेट पाइप्स। तो पहला इक्वेशन बनेगा कि x प्लस वाई जो है वो 23 होना चाहिए, क्योंकि सारे हमारे पास जो टोटल पाइप्स है वो इतने हैं। अब अगर एक एक इनलेट Pipe की एफिशिएंसी एक 5 की है तो 5 इंटू एक्स करोगे तो 5x जो है टोटल इनलेट Pipe की एफिशिएंसी हो जाएगी। और एक एक आउटलेट Pipe की एफिशिएंसी 3 की है तो y अगर आउटलेट Pipe है तो इसकी टोटल एफिशिएंसी हो जाएगी 3y की, माइनस थ्री वाई की, क्योंकि आउटलेट Pipe है इसको मैंने सर्कल करना है और इसको माइनस करना होता है तो यहां पर थ्री वाई माइनस हो जाएगी। ये आपकी ओवरऑल एफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक। और वॉल्यूम बराबर होता है, वॉल्यूम होता है एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम, ठीक है। तो एफिशिएंसी मल्टीप्लाइड बाय टाइम जब करोगे यहां से तो आपको दिया हुआ है कि सबको खोलने पर 40 घंटे में ये भर जाता है। भरने का मतलब यह है कि 5x माइनस थ्री वाई ये एफिशिएंसी हो गई और टाइम आपका 40 घंटे लग रहा है, ये 120 घंटे में भर जाएगा, ठीक। ये 3 बार कटेगा, मतलब मैं ऐसा लिख सकता हूं कि 5x माइनस का थ्री वाई जो है इसका मान है 3, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया। अब समझिए इसको कैसे सॉल्व किया जाए। आपको क्या निकालना है भाई, आपको निकालना है नंबर ऑफ आउटलेट पाइप्स, मतलब हमें y का मान निकालना है, y है नंबर ऑफ आउटलेट पाइप्स, ठीक। कैसे निकालेंगे y को, यदि मैं इसमें दोनों में 5 से मल्टीप्लाई कर दूं तो 5x प्लस फाइव वाई जो है इसका मान आ जाएगा 115 का। यदि मैं इन दोनों को माइनस कर दूं ऊपर नीचे वाले वैल्यू को तो ये 5x से 5x कट जाएगा, 5 माइनस माइनस फाइव करोगे तो यहाँ पर एट वाई आ जाएगा और एट वाई का मान यहाँ 112 आ रहा है, y का मान जो है ये हो जाएगा 14, मतलब 14 आउटलेट पाइप्स है। तो अगर 14 आउटलेट पाइप्स है, इनलेट पाइप्स 9 होंगे, हालांकि आपको केवल आउटलेट Pipe निकालना था तो 14 इसका उत्तर हो जाएगा। क्लियर है पहला वाला। तो ये हो गया भाई Pipe and Cistern से इसको कैसे सॉल्व करना है, लेकिन इसमें बहुत तेजी से आप सॉल्व कर सकते हैं एलिगेशन से। तो मैं पहले एलिगेशन भी आपको बता के रख लेता हूं, ठीक। देखिए एफिशिएंसी क्या होती है, वॉल्यूम, एफिशिएंसी जो होती है, एफिशिएंसी होती है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम जो लग रहा है, ठीक। मान लीजिए कि वॉल्यूम V है, वॉल्यूम क्या है, V है, तो एक एक इनलेट Pipe का, एक एक इनलेट Pipe की एफिशिएंसी क्या है, तो इनलेट Pipe की यदि मैं बात करूं तो एफिशिएंसी है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 24। यदि सारे के सारे इनलेट Pipe ही होते तो टोटल एफिशिएंसी हो जाती 23 वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 24। आउटलेट Pipe की एफिशिएंसी की बात करो तो वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 40, ये माइनस हो जाएगा क्योंकि यहां पर एम्प्टी हो रहा है, तो इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 40, क्योंकि एक एक आउटलेट Pipe जो है वो 40 घंटे में खाली कर रहा है। तो सारे के सारे अगर आउटलेट Pipe हो जाएंगे तो इसकी एफिशिएंसी जो टोटल एफिशिएंसी हो जाएगी माइनस ऑफ तेईस वी बाय चालीस, ठीक। और ओवरऑल हमको दिया हुआ है एफिशिएंसी जो है, सबका कंबाइंड एफिशिएंसी जो है वो 40 घंटे में इसे खाली करता है, तो ये इसकी ओवरऑल एफिशिएंसी हो जाएगी। तो अगर सारे के सारे इनलेट Pipe करें तो एफिशिएंसी ये होगी, सारे के सारे आउटलेट Pipe हो तो एफिशिएंसी ये होगी माइनस में, क्योंकि एम्प्टी हो रहा है। और ओवरऑल एफिशिएंसी दिया है कि ये भरता है, तो इसलिए मैंने इसको प्लस में लिखा है we by forty. अब क्योंकि ये एलिगेशन है तो आप इन तीनों में क्या मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इस डिनोमिनेटर को हटाने के लिए मैं इसमें 120, तो ये कट जाएगा, इसको भी 120 से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, इसको भी 120 से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, ठीक है। और वी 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 को हम काट सकते हैं तो काम आसान बन जाएगा। तो ये 5 हो गया, ये इसको 3 बार काटेगा और ये इसको 3 बार काटेगा, मतलब जो एफिशिएंसी लगेगा 5 इंटू इतना करने पर 115 आ रहा है, ठीक। और 23 इंटू इतना करोगे तो माइनस का 69 आएगा, ठीक। और बीच में जो वैल्यू आ रहा है वो यहां पर 3 का आ रहा है। अब एलिगेशन लगाना आप लोग जानते हैं, 115 में से 3 माइनस होगा 112 आएगा, 3 में से 69 माइनस करोगे तो 3 माइनस माइनस 69 तो प्लस 69 होगा, 72 आएगा, ठीक। 8 से इसे काट लीजिए, 8 से इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे 9 आ जाएगा, 8 से इसको काटोगे तो 14 आ जाएगा। तो ये है आपके इनलेट पाइप्स, क्योंकि यहाँ पर मैंने इनलेट लिखा था, इनलेट पाइप्स 9 है, आउटलेट पाइप्स 14 है, क्योंकि 9 प्लस 14 करने पर 23 ही आ रहा है। तो ये ज्यादा आसान तरीका है, बहुत जल्दी आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एक आखिरी सवाल देखते हैं, यहाँ पर सेम पैटर्न का सवाल है। इस क्वेश्चन को आप अपने आप सॉल्व कर लेंगे बेसिक से और एलिगेशन से भी, क्योंकि एक सवाल मैंने करा लिया, हालांकि मैं यहाँ पर अभी आपको डायरेक्टली एलिगेशन जो शॉर्ट मेथड है वो बता देता हूं। दिया हुआ 17 टैप है, जिसमें से कुछ इनलेट है कुछ आउटलेट है। एक एक इनलेट टाइप जो है वो 24 मिनट लगाता है इसे भरने में, ठीक है। एक एक इनलेट Pipe जो है वो 24 मिनट लगाता है इसे भरने में, एक एक आउटलेट Pipe 30 मिनट लगाता है खाली करने में। सबको ओपन कर दिया जाए तो यहां पर फुल Pipe जो है एम्प्टी हो जाता है 24 मिनट में। थोड़ा सा डिफरेंस है। पिछले वाले में हमने देखा था यहां पर कि सारे को ओपन करने पर, ठीक है, ऑल टैप को ओपन करने पर जो टैंक है that will be full in 40 hours, मतलब कि पूरे खाली खाली टंकी को इतने समय में भर दिया जाता था। तो यहां पर मैंने पॉजिटिव वैल्यू लिखा था। लेकिन यहां आप देखेंगे तो यहां पर जो है ये एम्प्टी हो रहा है, सबको खोलने पर एम्प्टी हो जाता है, मतलब एफिशिएंसी नेगेटिव निकलेगी। तो देखिए डायरेक्ट एलिगेशन लगाएंगे, अगेन यहां पर थोड़ा सा टाइपिंग कर रहे हैं, ये इनलेट नल होगा, ठीक है, ये आउटलेट है। तो 17 में से कुछ इनलेट कुछ आउटलेट है। एक एक इनलेट Pipe का एफिशिएंसी वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 24 की है, तो 17 इनलेट Pipe की एफिशिएंसी 17 वॉल्यूम बाय 24 हो जाएगी, ठीक। अब यहां से दूसरा वाला जो एक एक आउटलेट Pipe की एफिशिएंसी 30 की है, तो हर एक आउटलेट Pipe की एफिशिएंसी जो है वो अगर सारे के सारे आउटलेट Pipe हो जाए तो एफिशिएंसी माइनस सत्रह डिवाइडेड बाय इतना हो जाएगी, क्योंकि एफिशिएंसी होती है वॉल्यूम डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक। अगर मैं यहां पर ओवरऑल एफिशिएंसी की बात करूं तो यहां 24 के मिनट में सारा का सारा खाली हो जाता है, तो वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 24 ये माइनस में आ जाएगा, इतना आपकी ओवरऑल एफिशिएंसी बनेगी, क्योंकि सारे टैप को एक साथ खोलने पर जो एफिशिएंसी बन रही है वो minus of V by twenty four की बन रही है। क्लियर? अब देखिए इसको सॉल्व करना बहुत आसान है, वी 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 तीनों जगह कट जाएगा और 24 है, यहाँ 24 30 है, तो मैं 120 से इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूं, यहां पर भी, यहां पर भी और इसमें भी।
120 से मल्टीप्लाई करने पर ये 5 बन जाएगा, ये बन जाएगा 4 और ये बन जाएगा 5, ठीक है। मतलब यहां पर जो वैल्यू आ रहा है सेवनटीन फाइव से एटी फाइव बन जाएगा इनलेट वाले में, और माइनस सिक्सटी एट बन जाएगा यहां पर आउटलेट Pipe में, और यहां से जो बीच में वैल्यू आएगा वो बन जाएगा माइनस का 5, ठीक। जब आप इसमें एलिगेशन लगाओगे तो सिंपल सी बात, इसमें से इसको माइनस करोगे, 80 माइनस माइनस पांच करने पर यहां पर 90 बनेगा, और minus five minus minus sixty eight करने पर ये सिक्सटी एट प्लस में आ जाएगा, माइनस फाइव रहेगा, मतलब सिक्सटी थ्री आ जाएगा। तो रेशियो क्या बन रहा है, अगर मैं इसे 9 से काटूं तो यहां पर 7 अनुपात यहां पे 10 आ जाएगा। तो 7 अनुपात 10, टोटल कितने हैं, टोटल 17 टैप्स है, तो दोनों को जोड़ने पर 17 आ रहा है, मतलब 7 इनलेट Pipe है तो 10 आउटलेट Pipe है। आपसे इन दोनों का डिफरेंस पूछ रहा है सवाल में कि इनलेट Pipe और आउटलेट Pipe का आपको बताना क्या है, number of inlet pipe outlet pipe का डिफरेंस, तो 7 और 10 का डिफरेंस 3 Pipe हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमारा मोटिवेशन हाई रहता है, ठीक है। इस वीडियो के साथ, ठीक है, हमने यहाँ पर दो पार्ट में पूरा Time and Work और Pipe and Cistern को कवर किया। शुरुआती तौर पे मैंने Time and Work के पहले वीडियो में आपको पहले बताया था टाइम रिलेटेड क्वेश्चन, फिर हमने वर्क रिलेटेड देखा, ऑल्टरनेट डेज वाले सवाल देखे, उसमें भी हमने पहले प्रीवियस ईयर में क्या आता था, फिर लेटेस्ट पैटर्न में आजकल के जमाने में जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो हमने देखा, ठीक है, एफिशिएंसी से रिलेटेड क्वेश्चन देखा। इस वीडियो में हमने नंबर ऑफ पीपल जब एक से ज्यादा होते हैं वहां पे हमने स्टार्ट किया, फिर Pipe and Cistern में जिसमें negative efficiency उसमें भी तमाम तरीके के क्वेश्चन हमने किए, ठीक है। और इसी के साथ मैं समझता हूं कि आपका जो कॉन्सेप्ट है अब क्लियर हो गया होगा कि Time and Work Pipe and Cistern के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, और निश्चित ही एग्जाम में किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए वो आपसे जरूर बनेगा, ठीक है। कुछ भी डाउट है लेक्चर से रिलेटेड, आप इससे लेक्चर से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है वो आप Competition Community के डिस्कशन वाले ग्रुप में टेलीग्राम में जुड़कर पूछ सकते हैं। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ इस वीडियो को मैं यहां पे रोकता हूं, और इसके साथ जो है हमारा अर्थमेटिक जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट है। अर्थमेटिक में केवल एक ही चीज बचा हुआ है, वो है डेटा इंटरप्रिटेशन। तो डेटा इंटरप्रिटेशन मैं आखिरी में करूंगा क्योंकि आसान सवाल आता है, SSC में कोई डिफिकल्टी नहीं होती, बैंकिंग अगर होता तो थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल ज्यादा होता। SSC में डीआई के आसान क्वेश्चन आते हैं जो कि आपके रेशियो, एवरेज और परसेंटेज से होता है। तो रेशियो, एवरेज, परसेंटेज हम पढ़ चुके हैं। मैं डेटा इंटरप्रिटेशन को लास्ट में कवर करूंगा, ठीक है। और अभी हम इसके बाद स्टार्ट करेंगे एडवांस मैथ। बहुत सारे लोग वेट कर रहे होंगे कि एडवांस मैथ कब स्टार्ट होगा। एल्जेब्रा से हम स्टार्ट करेंगे अगले वीडियो में। तो बहुत ही बेसिक से मैं सारी चीजें बताऊंगा ताकि आपको सब कुछ समझ में आए, और विद tricks सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा कि फटाफट कैसे हम एल्जेब्रा के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो थैंक यू सो मच। इन्हीं कुछ बातों के साथ इस वीडियो को यहां पे रोकता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें मैं एडवांस मैथ स्टार्ट करूंगा एल्जेब्रा के साथ। Thank you so much.